आइए नमस्कार, स्वागत है आप सबका फिर से Savindra Singh geography physical. Physical geography का मतलब तो आप जानते हैं। physical geography का मतलब है कि भगवान ने जो भी चीज़ें पृथ्वी पे दी हैं हमें, हमारे लिए, जीव जंतुओं के लिए, जो नेचुरल है उसको हम फिजिकल कहते हैं। जैसे पर्वत है, पठार है, मैदान है, नदियां हैं, झील है, समुद्र है, क्लाइमेट, ओशियन, बायोडाइवर्सिटी, इकोलॉजी, समझ रहे हैं ना। तो physical geography का मतलब होता है कि जो नेचुरल चीज़ें हैं उसको हम कैसे समझते हैं। अगर हमें समझना हो तो पर्वत कैसे बन रहा है इसको कैसे समझेंगे, खाई बन रहा है कैसे, उसको कैसे समझेंगे, अगर कोई भूकंप पैदा हुआ है तो उसको कैसे समझेंगे, वॉल्केनिक एरप्शन, ज्वालामुखी विस्फोट हो रहा है तो उसको समझेंगे। तो ये सब physical geography का पार्ट है। उसी तरह से नेचुरल में क्लाइमेट आप देख लेंगे, <coughs> जो क्लाइमेट है वो भी physical geography का पार्ट है, क्योंकि आप जानते हैं वो भी एक नेचुरल थिंग्स है। तीसरा है कि समुद्र के बारे में जानना है, समुद्र के अंदर की चीज़ें जानना है, वो भी physical geography है। और इसके अलावा इन्वायरमेंट, इकोलॉजी जो भी नेचुरल है उसके बारे में भी जानना है। तो Savindra Singh ने इन सब को बताया है आपको, और ये बहुत ही इम्पोर्टेंट, ये आपके पीसीएस और आईएएस के लिए ये बुक है जिसको पढ़ना बहुत ही ज़रूरी है। पहला चैप्टर हमने आपके साथ शेयर किया था और पहले चैप्टर में हमने आपको बहुत कुछ बताया है। आज सिस्टमेटिक फिर से हम बताना चाहते हैं, लेकिन हमारे बताने का एक उद्देश्य है, याद रखिएगा। ये उद्देश्य पहला याद रखिए कि ये हम जीएस पॉइंट ऑफ व्यू से Savindra Singh को आपको बता रहे हैं, चाहे आईएएस पढ़ने वाले लोग हों या पीसीएस पढ़ने वाले लोग हों। याद रखिएगा जीएस में यहाँ पे कंफ्यूजन होता है कि जब आप Savindra Singh पढ़ने जाते हैं तो सर क्या इसमें पढ़ा जाए, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो कभी पूछी नहीं गई हैं। इसलिए सबसे पहली बात है इस चीज़ को समझिए कि हम अगर कोई चीज़ बता रहे हैं तो उसको सिस्टमाइज करके बता रहे हैं। हो सकता है कि Savindra Singh में कुछ चीज़ों को पहले बता दिया गया हो, जैसे as for example plate tectonic, internal structure और अर्थक्वेक में अर्थक्वेक के बारे में अगर हम बताते हैं तो सिस्मोलॉजी, सिस्मोग्राफ, सिस्मिक वेव्स के बारे में बताते हैं। यहाँ पे अर्थक्वेक के जगह पे internal structure of earth में ही सिस्मिक वेव्स को बता दिया गया है। लेकिन आपके लिए मैं इसको बड़ा सिस्टमेटिक करके अरेंज करके आ रहा हूं। और दूसरा ये भी डेविएशंस होता है, इंटरेस्ट नहीं अगर आ रहा है कि Savindra Singh कैसे पढ़ें सर, नए बच्चे हैं आप, तो आपको ये उलझन समाप्त हो जाएगी। तो जो दूसरा चैप्टर है वो निकाल लीजिएगा। और मैंने आपको कहा था कि जो भी चैप्टर मैं पढ़ा रहा हूं उसका सिस्टमेटिक आपको नोट्स बनाने बहुत ज़रूरी हैं। अब नोट्स अगर बन जाएगा इसका मतलब आपका कंफ्यूजन समाप्त हो गया। क्या-क्या चीज़ें इस किताबों से निकालनी है, चाहे वो आईएएस या पीसीएस, यूपी, बिहार, कहीं का भी पीसीएस आप दे रहे हैं उसके लिए।
तो एक सिस्टमेटिक नोट्स करना बहुत ज़रूरी है। तो internal structure of earth में आइए, सबसे पहले मैं बता दूं कि internal structure of earth में आपको पढ़ना क्या है, क्या पढ़ना है, इसके बारे में थोड़ा सा हम आपको बता देते हैं। देखिए, internal structure of earth या पृथ्वी की आंतरिक संरचना एक ऐसी संरचना के बारे में हमें जानकारी प्राप्त करनी है कि पृथ्वी के अंदर क्या है। अगर आप जहां जिस धरती पे खड़े हैं उसको हम क्या कहते हैं, भू प्रॉपर्टी कहते हैं या उसको क्रस्ट कहते हैं। जैसे आप स्टैंड कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं, तो आप धरती पे खड़े हैं तो वो सॉलिड पार्ट है और सॉलिड पार्ट को क्रस्ट कहते हैं। लेकिन इसके नीचे अगर खोदा जाए और गहराई में चला जाया जाए और पृथ्वी के गहराई में देखा जाए कि कहाँ तक धरती है, आप कहते हैं ना पताल में क्या है, तो अंदर क्या है, इसके बारे में समुचित जानकारी आपको लेनी है। तो सबसे पहले ये बताइए मुझे, जो Savindra Singh आप पढ़ रहे हैं उसमें डेविएशन से बचने के लिए सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि व्यक्ति अगर कोई कोशिश करता, आज से अगर प्राचीन काल में, बात को समझिएगा, जो मैं कह रहा हूं उसको समझिए, बाद में लिखने की कोशिश कीजिएगा, जहां मैं कहूंगा लिखना है वहीं आपको लिखना है, उसके अलावा कहीं नहीं लिखना है, क्योंकि पीसीएस और आईएएस में जो एग्जाम में क्वेश्चंस आएंगे वो सारे इस इस कॉन्सेप्ट या ये क्लास से आपके सॉल्व हो जाने वाले हैं। देखिए, सबसे पहले ये समझिए कि जब प्राचीन काल में, एंशिएंट टाइम में जब मानव पृथ्वी पे आया तो पृथ्वी के बारे में, उसके बारे में नॉलेज तो बिल्कुल था नहीं उसके पास। क्या नॉलेज रहा होगा? वो चांद तारों सितारों को देखता था, या फिर किसी आसमान में तारों को देखता था, या चांद को देखता था, या पर्वत को देखता था, पृथ्वी के अंदर से आग निकलती कहीं ज्वालामुखी को देखता था। तो उसके पास कोई नॉलेज नहीं था इन सब चीज़ों के बारे में, ये ज़्यादा नहीं सोचता और समझता कि ये दैवीय प्रकोप है। और आप देखते थे कि जो ट्राइबल सोसाइटी थी या जनजातीय समाज था, वो इस तरह की चीज़ों को एक देवी दुर्गा का रूप मान लेते थे और कभी बलि चढ़ा दिया तो कभी कुछ कर दिया ताकि पृथ्वी शांत रहे। तो ये लोग समझते थे कि हम हमारे किसी काम से ये नाराज हो गई हैं पृथ्वी, और पृथ्वी भूकंप पैदा कर रही है या फिर सुनामी पैदा कर रही हैं या फिर चक्रवात ही आ रहा है, तूफान ही आ रहा है, जैसे बवंडर ही आ रहा है, तो हो सकता है देवी हमसे रुष्ट हो गई हैं, किसी को उठा के ले गई। तो अगर कोई तूफान में अगर कि कोई चीज़ उड़ गया या कोई उठा के ले गया, जैसे बवंडर का नाम आपने टॉर्नेडो का नाम सुना होगा, इस एरिया में अगर बहुत सारे लोग गायब हो जाते थे, घोड़े गायब हो जाते थे, तो ये सब देवीय प्रकोप मान लिया जाता था। जैसे जनजातीय समाज में बहुत ज़्यादा तो हमें उसके बारे में बहुत अनुभव नहीं था। तो सिक्सटीन्थ सेंचुरी, अगर मैं कहूँ सोलहवीं शताब्दी तक इस तरह से डार्क एज ही चलता रहा। डार्क एज का मतलब था कि कोई इन्वेंशन नहीं करते थे। हाँ, हमें अगर कुछ खोजना है तो हम जहाज़ों में बैठते थे, निकल जाते थे महाद्वीपों को खोजने, यानी ऊपर की धरती को खोजने के लिए हम निकलते थे।
अगर कोई नॉर्थ अमेरिका में रहता है तो वो समझता था कि क्या मेरी दुनिया यही है या समुद्र के पार भी कुछ है। सात समुद्र था, था ना, गाना भी है सात समुंदर पार। तो सात समुंदर पार का मतलब था पहले लोग क्या थे, प्राचीन काल में बहुत अननोन थे, लोग समझते थे कि हमारी दुनिया यही है और धरती यही है। लेकिन जब इन्वेंशन शुरू हुआ, डिस्कवरी शुरू हुआ, बहुत सारे एक्सपेडिशंस हमने किया, तो हमें ये भी पता चला कि नहीं, अमेरिका भी है, इंडिया भी है, एशिया भी है, चाइना है, बहुत नए नए द्वीपों की खोज हुई, महाद्वीपों की खोज हुई, ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड की खोज हुई। तो इस तरह से डिस्कवरी बढ़ा। लेकिन हमारे पास कुछ इंस्ट्रूमेंट तो ऐसे थे नहीं कि हम पृथ्वी में ऊपर से जान लें और सारी चीज़ों को जान लें, दूर हम देख लें, यहाँ से बैठे-बैठे अमेरिका को देख लें। तो ये सब चीज़ें क्या थी, साइंटिफिक डेवलपमेंट्स के बाद आया। इससे पहले ट्राइबल सोसाइटी सिर्फ एक दैवीय दुर्गा का रूप ही समझते थे। अच्छा, मैं आपको बता दूं, कुछ स्कॉलर लोग थे, जैसे अगर मैं आपसे कहूं यूनानी शास्त्र में आप देखेंगे, जैसे एनेक्सीमेंडर थे, अरस्टोटल थे, अरस्तु थे, ये सब बहुत पुराने लोग थे, फिलोसफर थे। इन लोगों से पूछा जाता तो मैंने आपको कहा था कि एक संकल्पना या कल्पना के हिसाब से बता देते कि पृथ्वी के अंदर ये हो सकता है। सच्चाई तक आप नहीं पहुंच सकते। लेकिन आज आपके एग्जाम में या यूपीएससी के एग्जाम में आपको सच्चाई तक पहुंचनी है। कैसे आपको सच्चाई तक पहुंचनी है, वो एकदम साइंटिफिक है। और साइंटिफिक का मतलब है कि हम एकदम डाटा कलेक्ट करेंगे और सच्चाई तक पहुंचेंगे। जरा सोचिए कि अगर पृथ्वी के आंतरिक भागों के बारे में जानना है तो क्या एंशिएंट टाइम के हम उन एविडेंसों को कलेक्ट करें या मॉडर्न युग में जो साइंटिफिक या वैज्ञानिक जो तकनीकों के द्वारा विकास हुआ है उसको कलेक्ट करें। जरा समझिए, अगर पृथ्वी के अंदर आपको जाना है तो क्या, अगर जाना है तो क्या सही में आप इसको खोदना शुरू करेंगे और देखना शुरू करेंगे कि पृथ्वी के अंदर क्या है? जा ही नहीं सकते, क्योंकि आप थोड़ी नीचे जाएंगे तो आपको इतनी ज्यादा गर्मी लगेगी कि आप बाहर निकल आएंगे। इसलिए आप याद रखिएगा कि पृथ्वी के अंदर अब तक मैक्सिमम सेवन किलोमीटर अंदर तक गहराई तक जाया गया है, उससे ज्यादा आप नीचे नहीं जा सकते। ये भी रिकॉर्डेड है, हर जगह पे ये भी संभव नहीं है। अब सवाल उठता है कि पृथ्वी के अंदर अगर जानना है तो उसका सोर्स क्या-क्या हो सकता है, जिससे हम थोड़ा सा पता लगाते थे प्राचीन काल में। ये तो बहुत विदित बात है कि एंशिएंट काल से लोग ये जरूर जानते हैं कि पृथ्वी के अंदर टेम्परेचर बहुत ज्यादा है। अगर मैं आपसे कहूं कि पृथ्वी के अंदर टेम्परेचर बहुत ज्यादा है, इसका प्रमाण कैसे मिलता है? तो प्राचीन काल में अगर कोई सोसाइटी थी, मान लीजिए ट्राइबल सोसाइटी थी, जनजाति है, अगर देख रहा है वोल्केनिक एरप्शन हो रहा है, ज्वालामुखी विस्फोट कर रहा है, या कहीं पे आप देखते थे कि स्टीम निकल रहा है, जैसे आप देखते हैं ना कि सोहना चले जाइए हरियाणा में, या फिर आप मणिकरण चले जाइए, तो वहां धरती से आग निकल रही है, स्टीम निकल रहा है, जियो भूतापीय ऊर्जा निकल रहा है। तो लोग क्या समझते थे कि पृथ्वी के अंदर जो समझदार लोग थे, जो दैवीय प्रकोप में थे वो तो खैर छोड़ दीजिए, जो समझदार लोग थे वो क्या समझते थे कि भाई पृथ्वी के अंदर आग है, यानी अगर हम पृथ्वी के नीचे जाएं तो टेम्परेचर मिलेगा। तो इस आधार पे हम क्या करते थे, एक सोर्स इकट्ठा करना शुरू करते थे। लेकिन ये ऑथेंटिक नहीं था, हम सोच सकते थे कि पृथ्वी के अंदर आग है।
लेकिन कितना है, कहाँ कितना है, कहाँ मोल्टेन स्टेज है, कहाँ तरल अवस्था में है ये सारे रॉक्स, कहाँ सॉलिड अवस्था में, ये जानना बहुत मुश्किल हुआ। तो याद रखिएगा, अगर सोर्स के बारे में अगर हम बात करें तो हम जैसे जैसे आगे बढ़ें, जैसे 19वीं शताब्दी के लास्ट में अगर हम बात करें तो 1885 के आसपास की बात है, 1885 या 75 के आसपास सिस्मोग्राफ का निर्माण हुआ था। सिस्मोग्राफ का इन्वेंशन हुआ था इटली के एक साइंटिस्ट द्वारा। उनका नाम ऐसे ही कुछ था कि आ, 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 फिलिपो चेची। आ, तो फिलिपो चेची ने 1875 के आसपास एक इंस्ट्रूमेंट का आविष्कार किया, उसका नाम था सिस्मोग्राफ। और आप जानते हैं कि सिस्मोग्राफ क्या करता है? तो सिस्मिक वेव्स को क्या करता है, वो मेजर करता है, सिस्मिक वेव्स को मेजर करता है। तो सबसे बड़ी चीजें हैं कि अगर पृथ्वी के अंदर की सारी चीजें आपको जानना है तो सबसे पहले ये याद रखिए कि हमें साइंटिफिक एविडेंस को कलेक्ट करना पड़ेगा, प्रमाण लेना पड़ेगा। इसका मतलब है सबसे पहले हम उन चीजों की चर्चा करेंगे जो साइंटिफिक है और वही ऑथेंटिक होगा। सिस्मिक वेव्स याद रखिएगा सबसे मेजर सोर्स है। सोर्स का मतलब पृथ्वी के अंदर जाने का या फिर पृथ्वी के आंतरिक संरचनाओं के बारे में जानने का भूकंपीय तरंगों के द्वारा जाना जाता है। तो समझ गए, तो भूकंप क्या है, that is the nature है। और एक सिस्मोग्राफ मदद आप लेते हैं, सिस्मोग्राफ का मदद लेते हैं तो आप उसको साइंटिफिक रूप से प्रूफ कर पाएंगे कि पृथ्वी के अंदर क्या है। एज फॉर एग्जाम्पल जरा, जरा मेरी बात को आप समझिए, मैं अगर आपसे ये कहना चाहता हूं कि अगर आप के शरीर में मान लीजिए कि कुछ प्रॉब्लम हुआ, जैसे आपका पेट दर्द हुआ, तो आप हॉस्पिटल जाते हैं या डॉक्टर आपको देखता है तो एक मशीन के अंदर आपको डाल देता है और बाहर निकलने के बाद आपसे कहता है कि आपके पेट में स्टोन हो गया है, यानी पत्थर हो गया है। तो क्या वो डॉक्टर आपके शरीर के अंदर जाके घुस के देखता है? नहीं। किसी रेज का मदद लेता है, किसी वेव्स का मदद लेता है, आपके शरीर में आर पार क्रॉस करा दिया, उस स्टोन का इमेज आ गया, अल्ट्रासाउंड्स आपका आ गया, एक्सरे आ गया और आपको देख लिया वो। ठीक है, हम पूरे पृथ्वी के अंदर के बारे में अगर जानना है तो सबसे पहला चीज हम क्या करेंगे, हम पृथ्वी के पूरे क्षेत्र का एक्सरे ले लेंगे। एक्सरे लेने का मतलब क्या होता है? एक्सरे लेने का मतलब होता है कि हम किसी एनर्जी के द्वारा या किसी वेव्स का मदद लेंगे और पृथ्वी के अंदर के बारे में जानेंगे। अब आप कहेंगे कि सर क्या पृथ्वी हमारी गोल है तो क्या हम एक्सरे टॉर्च जला के आर पार देखते हैं? बिल्कुल नहीं, ऐसा नहीं है कि हम किसी मशीन का सहारा लेते हैं और कोई वेव जनरेट करते हैं और तब हम पृथ्वी का स्कैन करेंगे। नहीं, बिल्कुल नहीं। होता क्या है मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले मुझे बताइए, बहुत सारे बच्चे हैं यहाँ पे, सिम्मी मोन्स, नेहा भट्ट, सिद्धार्थ रेड्डी, लवर्स पॉइंट, फलित कोहलर, सोट शिवानंद।
तो आप सब बहुत सारी चीजें हैं जो मेरी बातों को अगर गौर से आप सुन रहे हैं तो आप समझते रहिएगा, आगे आप बहुत चीज आप जानेंगे। लेक्चर सुनना बहुत जरूरी है, उसके बाद सिस्टमेटिक आपका डेवलपमेंट्स अपने आप हो जाएगा। तो मैंने आपको कहा कि जो सिस्मिक वेव्स है ये आप किसी टॉर्च के द्वारा या किसी मशीन के द्वारा नहीं, आप ऐसा नहीं है कि आप पृथ्वी को लेंगे और इधर से एक एनर्जी क्रॉस कराएंगे और बीच से देख लेंगे एक्सरे आ जाएगा, बिल्कुल नहीं। होता क्या है कि, कि जब भी जब भी जैसे मैंने आपके आपसे क्वेश्चंस बहुत बार किया है कि क्या आपको लगता है कि पृथ्वी क्या हो रही है, ठंडी हो रही है या गर्म हो रही है, तो बहुत सारे लोग कहते हैं कि गर्म हो रही है और बहुत सारे लोग कहते हैं कि ठंडी हो रही है। तो अगर आप कहते हैं गर्म हो रही है पृथ्वी, इसका मतलब पृथ्वी गर्म नहीं हो रही है, एटमॉस्फेयर गर्म हो रहा है। हम एटमॉस्फेयर की बात बाद में करेंगे, यहाँ पृथ्वी की बात है। तो पृथ्वी हमेशा ठंडी हो रही है। अब अगर मैं कहूं कि इसका प्रमाण है आपके पास, क्या एविडेंस है जो ये बताता है कि पृथ्वी ठंडी हो रही है? क्या ये कुछ एविडेंस तो होने चाहिए ना जो ये बता दे कि पृथ्वी ठंडी हो रही है। तो दो एविडेंस है आपके पास, याद रखिएगा। पहला एविडेंस जिसको हम कहते हैं अर्थक्वेक, जैसे जैसे भूकंप आता है तो भूकंप में क्या होता है, पृथ्वी अंदर से एनर्जी बाहर निकालती है, इसका मतलब कूलिंग प्रोसेस। किसी भी ऑब्जेक्ट से एनर्जी का लगातार अगर बाहर आ रहा है तो इसका मतलब वो ऑब्जेक्ट ठंडा हो रहा है। दूसरा एविडेंस है वॉल्केनिक इरप्शन। दो ऐसी चीजें हैं जिससे ये पता चलता है कि पृथ्वी लगातार ठंडी हो रही है, वॉल्केनिक इरप्शन एंड अर्थक्वेक, भूकंप और ज्वालामुखन की क्रिया। समझ रहे हैं ना इस चीज को। अब अगर सपोज कीजिए कि अर्थक्वेक अगर आया और आप जानते हैं कि अर्थक्वेक का एक पॉइंट होता है जहां जिस सेंटर से अर्थक्वेक का निर्माण होता है उसको हम कहते हैं फोकस। तो फोकस से अगर एनर्जी निकलनी शुरू हुई है, इसका मतलब है कि वो एनर्जी किसी वेव्स के रूप में ही निकलती है। तो पृथ्वी के अंदर से निकली हुई ऊर्जा को ही हम सिस्मिक वेव्स कहते हैं और ये तरह तरह के होते हैं और इसी के द्वारा हम जानते हैं। बहुत सारे हमारे पास वेव्स हैं जो पृथ्वी के अंदर से बाहर आते हैं और उनके नेचर्स को पता करके हम जान चुके हैं कि यहाँ पे डेंसिटी ज़्यादा है, यहाँ पे लिक्विड है, यहाँ पे सॉलिड है। क्योंकि हम जानते हैं कुछ वेव्स ऐसी हैं जो लिक्विड में नहीं चलती, गायब हो जाती हैं, तो हम समझ जाते हैं यह लिक्विड लेयर है, इस किलोमीटर से नीचे लिक्विड लेयर है। कुछ ऐसी वेव्स हैं जो ऊपरी लेयर में चलती ही नहीं, गायब हो जाती हैं, तो हम समझ जाते हैं कि ऊपरी जो लेयर है ये मिनिमम डेंसिटी का है और ये साउंड वेव के समान है। तो बहुत सारी वेव्स के बारे में आपने नाम सुना होगा, आज मैं थोड़ा सा डिटेल में आपको बताऊंगा, पी वेव्स, एस वेव्स और एल वेव्स। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि मेजर सोर्स जो internal structure of earth को जानने का है, वो internal structure of earth को जानने का एक सोर्स है जिसको हम कहते हैं सिस्मिक वेव्स। इसको याद रखिएगा। इससे पहले बहुत सारे सोर्स थे और एविडेंस थे जो Savindra Singh ने आपको डिटेल किया हुआ है, वो आपको कैसे पढ़ना है मैं आपको बता देता हूं।
अब जरा देखिए, जो पहले पैराग्राफ्स में जो सारी चीजें लिखी हुई हैं कि जो हमारे पृथ्वी के अंदर आंतरिक चीजों के बारे में जानकारी लेने का स्रोत जो इतिहास है जानना बहुत मुश्किल था। पहले लोग ऐसे समझते थे कि जो गोंडवाना लैंड का पार्ट है वो बहुत ही ज़्यादा दृढ़ है, लेकिन जब कोयने का भूकंप आया तो लोगों को लगा कि नहीं, ये जो गोंडवाना लैंड जो हमारा दक्षिण भारत है ये भी क्या है, ये स्थिर है, ये स्थिर नहीं है, ये रिजिड नहीं है। तो ये सब चीज़ों को आपको अब छोड़ देना है। इंटरनल स्ट्रक्चर्स पे हम आते हैं। internal structures of earth में क्या-क्या चीज़ें हैं मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहले जो Savindra Singh लिखा है उसको कैटेगरीज में मैं बांट देता हूं, आप लोग भी इसको ध्यान में रखिएगा और उसी हिसाब से Savindra Singh को पढ़िएगा ताकि डेविएशन नहीं हो। शुरू पैराग्राफ्स में बहुत ज़्यादा आपको ध्यान नहीं देना है, एक बार सरसरी निगाहों से आपको पढ़ लेना है। कोयना डैम के बारे में चर्चा किया गया है कि 1967 में आया, उसके बाद बहुत सारे साइंटिस्ट थे इस तरफ लग गए कि आखिर गोंडवाना यानी दक्षिण भारत जो प्रायद्वीपीय भाग है उसमें अगर भूकंप आ रहा है इसका मतलब यहाँ भी आ सकता है। पहले लोग समझते थे कि यहाँ नहीं आएगा, ठीक है, लेकिन उसको भी समझने लगे कि यहाँ भी भूकंप आएगा। अब सबसे पहली चीज है कि डेविएशंस को कम कैसे करना है। तो अब यहां से आपको थोड़ा सा मैं आपको बताना शुरू करता हूं। तो यहां देखिए, सबसे पहले मैं आपको बता दूं, उससे पहले मैं आपको बता देता हूं दशहरा का सेल चल रहा है। अगर किसी को भी नए बैच में एडमिशन लेना है जो थर्ड ऑफ नवंबर को शुरू हो रहा है और सुबह का बैच आठ बजे का बैच है, उसमें आसानी से एडमिशन ले सकते हैं और हमारे साथ जुड़ सकते हैं। Uttar Pradesh PSC देने वाले लोग जो प्री और मेंस करना चाहते हैं यानी फाउंडेशन बैच में आना चाहते हैं वो इस कोर्स को परचेज कर सकते हैं। और इसका जो फी है बहुत रिड्यूस किया गया है, चौदह हजार नौ सौ निन्यानवे, और दशहरा का अगर कोड आप इस्तेमाल करते हैं तो बेटर डिस्काउंट मिलेगा। मुझे लगता है कि फैकल्टी कोड से भी ज़्यादा ये ऑफर है जो आपको नीचे लाया। तो जल्दी कीजिए, ये जो है थर्ड ऑफ नवंबर का बैच है जो मॉर्निंग का बैच है, इसमें आप ले सकते हैं एडमिशन। तो अब हम बात कर रहे थे आपसे internal structure of earth की। तो internal of structure of earth में सबसे पहले आइए, ये पृथ्वी है और इस पृथ्वी के अंदर, अंदर के बारे में आपको टोटल जानना है, याद रखिएगा। अब इस पृथ्वी के अंदर के बारे में टोटल अगर जानकारी लेना है तो इसका जो सोर्स है उसके बारे में Savindra Singh ने बात किया हुआ है कि सोर्स क्या-क्या हो सकते हैं हमारे पास। तो जरा देखिए ये सब क्या है, ये सब internal structure of earth का इमेज है। अब जरा देखिए, तो अब यहां से आपको लिखना शुरू कर देना है कि पृथ्वी की आंतरिक संरचना की जानकारी लेने के विभिन्न स्रोत हैं या डिफरेंट सोर्स ऑफ।
Different source of internal structure of earth. तो सबसे पहला सोर्स जिसकी चर्चा Savindra Singh ने की है वो है आर्टिफिशियल सोर्स। जैसे मैंने आपको कहा कि आर्टिफिशियल सोर्स क्या हो सकता है, जैसे आप किसी भी, जैसे मानव अगर किसी भी चीज़ का मदद लेता है, इवन वो आ, किसी इंस्ट्रूमेंट का सहारा लेता है, तो वो भी एक आर्टिफिशियल सोर्स है। तो आर्टिफिशियल सोर्स में याद रखिएगा कि पृथ्वी की तीन चीजों की अवस्था देखी जाती है, याद रखिएगा, जिसको हम कहते हैं आर्टिफिशियल सोर्स। उसमें क्या-क्या एविडेंस बहुत पहले से थे। जैसे अगर मैं आपसे कहूं टेम्परेचर, टेम्परेचर का मतलब होता है ये तापमान है, याद रखिएगा। टेम्परेचर का मतलब क्या है? तापमान है। ये हमारा आर्टिफिशियल सोर्स है, तापमान। टेम्परेचर आज से नहीं, एंशिएंट काल से ही देखा जा रहा है। जैसे कहीं वॉल्केनिक एरप्शन हो गया या कहीं पे जियोथर्मल एनर्जी निकल गई, तो ये जाना जाता था कि पृथ्वी के अंदर टेम्परेचर है। तो टेम्परेचर आज से नहीं, बहुत पहले से एक आर्टिफिशियल सोर्स के रूप में काम करता है। दूसरा है, याद रखिएगा, टेम्परेचर के बाद डेंसिटी। याद रखिएगा डेंसिटी का क्या मतलब होता है। डेंसिटी का मतलब होता है घनत्व, याद रखिएगा डेंसिटी का मतलब होता है घनत्व। देखिए ये सब चीजें मैं इसलिए बता रहा हूं ताकि आपके Savindra Singh में है लिखा हुआ, तो आप भी थोड़ा-थोड़ा लिखना शुरू करें, बहुत ज्यादा इस पे नहीं करना है। मेजर जो चीजें मैं internal structure of earth के बारे में बताऊंगा वो सिस्मिक एक्टिविटी पे या सिस्मिक जो अर्थक्वेक के आधार पे जो सिस्मिक वेव्स निकलते हैं उसके आधार पे इंटरनल स्ट्रक्चर्स को कितने भागों में बांटा गया है वही पूछा जाता है आपसे, याद रखिएगा। अब, अब जरा देखिए, अब सवाल ये है कि टेम्परेचर और डेंसिटी क्या है। तो डेंसिटी का मतलब ऐसे समझिए, टेम्परेचर तो बहुत समझाने की जरूरत नहीं है। अगर मैं आपसे कहूं कि मॉडर्न युग में टेम्परेचर कैसे नीचे बढ़ता है, तो टेम्परेचर पहले से एंशिएंट काल से भी लोग जानते थे और आज भी लोग जानते हैं। तो जब आज जान रहे हैं और एंशिएंट काल में जानते थे, दोनों में डिफरेंस है। अब इसी डिफरेंस को सत्य रूप से अगर जाहिर कीजिएगा तो टेम्परेचर कैसे बढ़ता है, तो आप देखेंगे जैसे जैसे आप 32 मीटर्स नीचे जाएंगे, यानी 32 मीटर नीचे जाएंगे, तो 1 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। तो ये याद रखिएगा कि पृथ्वी में नीचे जाने से टेम्परेचर बढ़ जाता है, यानी टेम्परेचर बढ़ेगा का क्या मतलब है, 32 मीटर आप नीचे जाएंगे तो 1 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर बढ़ जाएगा। ये टेबल है, ये source of internal structure of earth आपको लिखना है और इसी के द्वारा आगे बढ़ना है। देखिए मैं जो आपको बता रहा हूं ये आपके पूरे कॉन्सेप्ट का एक निचोड़ है Savindra Singh का। अगर आपको, आपने इसको कर लिया, इसका मतलब है कि आप मैक्सिमम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे ज्योग्राफी का, चाहे वो आईएएस का हो चाहे पीसीएस का हो, समझ गए ना। तो इसका मतलब है 32 मीटर नीचे जाते हैं तो 1 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर बढ़ जाता है। अब डेंसिटी का बात करें, बहुत सारे लोगों को ये पता नहीं होगा कि डेंसिटी क्या होता है।
बहुत सारे लोगों को ये पता नहीं होगा कि डेंसिटी होता क्या है। तो सबसे पहले तो ये समझिए, ये क्या हो गया, हम्म, बहुत सारे लोगों को ये पता नहीं होगा कि डेंसिटी क्या होता है। डेंसिटी का मतलब क्या होता है, बहुत सारे लोगों से पूछें तो वो कहेंगे कि mass upon volume, mass upon volume. तो मास अपॉन वॉल्यूम का क्या मतलब होता है ये भी मैं नहीं समझता हूँ। जैसे ले मैन है उसको मैं कहूँ कि डेंसिटी का क्या मतलब होता है, तो डेंसिटी का मतलब होता है मास अपॉन वॉल्यूम। और मास का क्या मतलब होता है, तो मास का मतलब है कोई ऑब्जेक्ट। लेकिन अगर मैं कहूँ कि मास अपॉन वॉल्यूम का क्या मतलब है तो इसको ऐसे समझिए, जैसे ये पेन है ना, ये पेन देख रहे हैं ना आप, इस पेन को काटते चले जाइए, काटते चले जाइए, तो सबसे लास्ट में एक छोटा सा पॉइंट मिलेगा। छोटा सा पॉइंट का मतलब है इसका छोटा सा एक पार्ट मिलेगा, उसके बाद उसको काटना बहुत मुश्किल हो जाएगा, वो विजिबल भी नहीं होगा, शायद माइक्रोस्कोप से आपको देखना पड़े। वो होता है एटम्स, जिसको अणु कहते हैं या परमाणु, जो भी कहते हैं, अणु कहते हैं आप। उसके बाद अगर काटेंगे तो उसका एग्जिस्टेंस समाप्त होने लगता है, प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन, न्यूट्रॉन आने लगता है, तो उसके उसके नीचे हम चर्चा नहीं करते। तो, तो एटम्स का क्या मतलब हुआ, किसी भी ऑब्जेक्ट का स्मॉलेस्ट यूनिट है, इसी को हम मास मानते हैं। अगर ये एटम्स कम दूर एरिया में ज़्यादा है तो डेंसिटी ज़्यादा है। पर यूनिट वॉल्यूम का मतलब होता है पर स्क्वायर सेंटीमीटर, पर स्क्वायर अगर मैं कहूँ मीटर में उस आ, उस पार्टिकल्स की संख्या ज़्यादा है। जैसे मैं आपसे कहूँ कि ये एक पेन है, मान लीजिए एक पेन है, प्लास्टिक का पेन है, और मैं कहूँ कि सेम शेप का एक लोहे का पेन मैं ले आऊँ, तो लोहे की पेन की डेंसिटी ज़्यादा होगी या प्लास्टिक के पेन की डेंसिटी ज़्यादा होगी? तो आप कहेंगे सर लोहे की पेन की डेंसिटी ज़्यादा होगी। तो अगर मैं कहूं कि इसका क्या मतलब हुआ कि लोहे की पेन में और प्लास्टिक के पेन में अंतर यह है कि एटम्स उसमें पास-पास हैं और इसमें एटम्स थोड़े दूर-दूर हैं। अब जैसे सपोज कीजिए कि मैं इस पेन को अगर चारों तरफ से ऐसे करूं और दबा दूं, सपोज कीजिए कि अगर इस पेन को मैं चारों तरफ से ऐसे करूं और दबा दूं, बिल्कुल दबा दूं, बिल्कुल दबा दूं, तो चारों तरफ से मैंने प्रेशर बढ़ा दिया तो इसका वॉल्यूम क्या हो गया, कम हो गया, समझ रहे हैं ना, इसका वॉल्यूम हो गया कम। अब अगर वॉल्यूम कम हो गया तो इसकी डेंसिटी क्या हो गई, बढ़ गई, इसका मतलब एटम्स पास पास आ गए। यही मैं कहना चाह रहा हूं कि डेंसिटी का मतलब मास अपॉन वॉल्यूम से है, मास का मतलब होता है एटम्स पर यूनिट एरिया, हम समझ रहे हैं ना। तो डेंसिटी का मतलब हो गया कि अगर प्रेशर बढ़ाएंगे डेंसिटी बढ़ेगा। इसका मतलब है कि अब हम जब मेजर करने लगे डेंसिटी को, क्योंकि जब जैसे जैसे हम साइंटिफिक दुनिया में आए तो हम बहुत सारी चीजों को सीख गए। मैंने आपको कहा कि 1785 में जब इटालियंस ने एक सिस्मोग्राफ का निर्माण कर दिया तो उसके बाद साइंटिफिक डेवलपमेंट्स बहुत ज्यादा हुए। 1709 में हमने ये भी बात करी थी कि गैलीलियो ने टेलीस्कोप का आविष्कार कर दिया था। तो ये जो अठारहवीं शताब्दी, सॉरी अठारहवीं शताब्दी के बाद की घटना या 19वीं शताब्दी के आते आते साइंटिफिक डेवलपमेंट्स होना शुरू हो गया था। इसके पहले हम डार्क एज मानते हैं जब साइंटिफिक डेवलपमेंट नहीं हुआ था। तो इस चीज को आप बहुत समझिएगा, समझिएगा इस चीज को।
हाँ, तो अब अगर अब अगर मैं आपसे कहूं कि जो डेंसिटी होती है, याद रखिएगा, अगर मैं earth की डेंसिटी की बात करूं, earth की डेंसिटी की अगर बात करूं तो याद रखिएगा एवरेज डेंसिटी अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि एवरेज डेंसिटी कितनी होती है तो याद रखिएगा 5.5 होती है ग्राम पर क्यूबिक सेंटीमीटर। इसका भी मतलब मैं आपको समझाता हूं, ये जरूर आप लिख लीजिएगा। जो औसत घनत्व है जो पृथ्वी का है, औसत घनत्व, अगर कहूं कि ऊपर कम है नीचे ज्यादा है तो औसत मिला लीजिए तो 5.5। अब आप कहेंगे सर 5.5 का क्या मतलब होता है, आप कहेंगे ना मुझसे कि सर 5.5 का क्या मतलब होता है, तो मैं कहूंगा कि ये डेंसिटी है जिसका मेजरमेंट हमेशा वाटर के डेंसिटी से किया जाता है। याद रखिएगा डेंसिटी की तुलना हमेशा वाटर को आइडियल मानते हैं, वाटर की डेंसिटी हम 1 मानते हैं और 5.5 ग्राम का मतलब हुआ वाटर की डेंसिटी से इतना का ज्यादा गुना भारी है या ज्यादा है डेंसिटी इसकी। तो वाटर की डेंसिटी 1 और किसी के भी डेंसिटी की तुलना हम वाटर से ही करते हैं, तो 5.5 का मतलब हुआ कि हम पानी के जैसे पृथ्वी जो है वाटर की डेंसिटी से साढ़े पांच गुना ज्यादा है। अब जैसे मैं कहूं कि अगर वाटर के ऊपर पृथ्वी को फेंक दिया जाए तो डूबेगा या तैरेगा, तो ये क्या होगा, डूब जाएगा। लेकिन एक सैटर्न एक ऐसा प्लेनेट है जिसको अगर पानी के ऊपर डाल दें तो वो फ्लोट करेगा, क्योंकि उसकी डेंसिटी 1 से नीचे है, तो उसको फ्लोटिंग प्लेनेट कहते हैं। तो ये डिफरेंस आप समझ गए होंगे कि 1 वाटर की डेंसिटी होती है। अब मैं अगर क्वेश्चन आपसे करूं कि भाई पृथ्वी के अंदर अगर आपको जाना है, नीचे जैसे जैसे आप जाते हैं तो क्या होता है, टेम्परेचर तो बढ़ेगा ही, आप जानते हैं 32 मीटर पे 1 डिग्री सेल्सियस। डेंसिटी क्या होती है वो भी बढ़ेगी, और डेंसिटी टोटल किस चीज पे डिपेंड है, याद रखिएगा टोटल किस चीज पे डिपेंड है, तो ये प्रेशर पे डिपेंड है। याद रखिएगा किस चीज पे डिपेंड है, तो ये प्रेशर पे डिपेंड है। प्रेशर का मतलब होता है दबाव। अब दबाव का मतलब अगर मैं आपसे कहूं कि दबाव का क्या मतलब होता है, अगर मैं पृथ्वी पे कहूं कि दबाव का क्या मतलब होता है, जैसे जैसे नीचे जा रहे हैं तो प्रेशर क्या हो रहा है, बढ़ रहा है या घट रहा है, बढ़ रहा है या घट रहा है। तो दबाव का मतलब होता है कि पृथ्वी के अंदर अट्रैक्शन कैपेसिटी है, जैसे ग्रेविटी है, अगर ग्रेविटी नहीं होती तो ये प्रेशर नहीं लगता। जैसे मान लीजिए कि यहाँ पे कोई व्यक्ति है और आप यहाँ पे गुस्सा अगर उसको मारते हैं मारते हैं तो क्यों मारते हैं, अगर ग्रेविटी नहीं होती तो आप मार ही नहीं पाते। बहुत सारी चीजें हैं जो लॉ से रिलेटेड है और उसका सीधा संबंध ग्रेविटी से है। तो फोर्स का मतलब होता है या प्रेशर का मतलब होता है अगर पृथ्वी में ग्रेविटी है तो अपनी तरफ वो खींचेगा, जैसे जैसे नीचे जाएंगे तो प्रेशर बढ़ता चला जाएगा और एक पॉइंट जैसे सेंटर की तरफ जाएंगे और सेंटर के पास चले जाएंगे तो वो धीरे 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 कम होता चला जाता है। तो प्रेशर जैसे जैसे आप नीचे जाएंगे बढ़ता चला जाएगा, यानी डिक्रीजिंग वे में इंक्रीज होता है, यानी नीचे रेट कम हो जाएगा ऊपर रेट ज्यादा होता है। ऐसे समझिए कि ऊपर का रेट ज्यादा होगा प्रेशर का, नीचे धीरे धीरे कम होता चला जाता है, तो और सेंटर पे जाके जीरो हो जाएगा, वहां आप जानते हैं। इतनी सारी चीजें तो आपको अच्छी तरह से पता है।
तो आर्टिफिशियल सोर्स में Savindra Singh लिखते हैं कि टेम्परेचर, डेंसिटी और प्रेशर तीनों ही नीचे बढ़ रहा है, समझ गए। और ये अगर मैं आपसे कहूं तो इस चीजों में आपको नहीं उलझना है कि जेफरीज महोदय ने क्या कहा था, जोली महोदय ने क्या कहा था, डेली महोदय ने क्या कहा था। ये ऑप्शनल वालों के लिए है, जो लोग एकेडमी में पढ़ते हैं उन लोगों को पूछा जाएगा कि इंटरनल स्ट्रक्चर्स में जो जेफरीज महोदय ने किस भूकंप के आधार पे इस भूकंपीय तरंगों की खोज की थी, या फिर आ, बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जीएस में, इस तरह के क्वेश्चंस नहीं पूछे जाते हैं। तो आर्टिफिशियल सोर्स आप समझ गए, यहां तक क्लियर है। अब हम आते हैं दूसरे पे। दूसरा क्या है? Hypothesis from the origin of earth. Hypothesis from the origin of earth. Hypothesis का मतलब है कि थियरीज, अगर मैं हाइपोथेसिस को कहूं थियरी कब बन जाता है, इसकी, इसका जो उल्लेख था मैं कल की क्लास में आपको कर चुका हूं। हाइपोथेसिस का मतलब होता है बहुत सारी कल्पनाएं, और पिछली क्लासेस में दो तरह के हमने थियरी को, हाइपोथेसिस को बताया था, एक मोनिस्टिक अप्रोच और एक डुअलिस्टिक अप्रोच, जिसको अद्वैतवादी और द्वैतवादी अवधारणा कहते हैं। तो याद रखिएगा, अगर कुछ हमने पहले, जैसे मैंने आपको कहा था कि साइंटिफिक जब डेवलपमेंट हुआ था, जब गैलीलियो ने टेलीस्कोप का खोज कर लिया था, तो 1749 से कास्ते द बफन ने साइंटिफिक इसका डिस्क्रिप्शन करना शुरू किया कि पृथ्वी का क्या मतलब, पृथ्वी के बारे में जानने समझने का, या सोलर सिस्टम के बारे में समझने का, या एस्ट्रोनॉमी के बारे में समझने का हमने एक रिवोल्यूशन शुरू कर दिया, सोचना शुरू कर दिया। तो जब पृथ्वी के आंतरिक भागों के बारे में जानना चाहते हैं तो हम कुछ साक्ष्य हमारे पास ये हैं कि कुछ लोगों ने इस चीज को कहा। जैसे मैंने आपको कहा था कि गैसियस हाइपोथेसिस किसने दिया था, कांट ने दिया था, कल बताया था मैंने। और उनके अनुसार पहले क्या थे, एक छोटे छोटे पार्टिकल्स हुआ करते थे और वो ठोस कण थे। जब ये आपसी अट्रैक्शन के कारण एक नेबुला में तब्दील हो गए तो इसमें जोर जोर से एक रोटेशनल इफेक्ट होना शुरू हो गया और सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के कारण बहुत सारे पिंड अलग होने लगे और नौ छल्ले निकल गए। तो इस आधार पे अगर देखेंगे तो उन लोगों का कहना है कि ये जो पृथ्वी है बाहर से ठोस होगी, अंदर से हो सकता है गैसियस अवस्था में हो। तो कुछ ऐसे एविडेंस हमारे पास थे जो पहले बहुत सारे लोगों ने दिया था, जैसे कांट ने दिया था, लैप्लास महोदय ने दिया था। जैसे 17 अगर 96 की बात करें तो लैप्लास ने जो नेबुलर हाइपोथेसिस दिया था उसके तहत हम एविडेंस कलेक्ट करते थे। हमारे पास बहुत कोई एक्यूरेट वैसा साइंटिफिक डेवलपमेंट्स नहीं हुआ था, हम इन्हीं लोगों की बातों के आधार पर आगे चलते चले आए। जरा इंटरनल स्ट्रक्चर्स को Savindra Singh अगर पढ़ेंगे तो आप देखेंगे जो डेवलपमेंट्स हुआ वो कैसे हुआ है। आपको उसमें नहीं जाना है, आपको लास्ट वाला देखना है कि भाई ultimately internal structure of earth में क्या है।
Ultimately internal structure of earth में क्या है। तो याद रखिएगा, जब हमारा डेवलपमेंट इंटरनल स्ट्रक्चर्स को जानने के लिए हो रहा था तो बहुत सारे एविडेंस भी आ रहे थे। किस रूप में, यानी हाइपोथेसिस के रूप में, थियरी के रूप में, जैसे गैसियस हाइपोथेसिस, नेबुलर हाइपोथेसिस। और अगर मैंने आपसे कहा था, जो कल बहुत सारे बच्चे रहे होंगे उनको भी समझाया था कि अगर डुअलिस्टिक अप्रोच में आएंगे, जैसे दो तारों से अगर पृथ्वी की निर-, का निर्माण हुआ है, एक तारे ने दूसरे पार्ट को खींचा और फिर से टाइडल हाइपोथेसिस का जिक्र हमने किया था। तो अगर उस थियरी पे भी आएंगे तो उनको भी आप देखेंगे, उससे भी कुछ ना कुछ एविडेंस आपको कलेक्ट होगा कि अगर ये लोग कह रहे हैं कि इस तरह से बना है पृथ्वी, इसका मतलब बाहरी पार्ट ठोस होना चाहिए, आंतरिक पार्ट ऐसे होना चाहिए, लिक्विड होना चाहिए, कोर वाला पार्ट गैसेस होना चाहिए, लिक्विड होना चाहिए। तो कुछ एविडेंस हमने वहां से कलेक्ट किया। आपको इन सब चीजों पे ध्यान नहीं देना है, समझ गए ना? इन सब चीजों पे क्या क्या करना है, ध्यान नहीं देना है। उसके बाद पहले से ये सब जितना भी मैं जिक्र कर रहा हूं, ये अभी का नहीं जिक्र कर रहा हूं, ये हम सोर्स का जिक्र कर रहे हैं जो एंशिएंट टाइम से जब साइंटिफिक डेवलपमेंट्स होना शुरू हुआ था, यानी 18वीं शताब्दी के पहले से बात कर रहा हूं, ताकि लोग पहुंचे कैसे यहां तक, मैं उसकी बात कर रहा हूं कि लोग कहां यहां तक पहुंचे कैसे। उसके बाद अगर मैं कहूं कि ये भी अगर हटा दें, क्योंकि ये, ये आपको अब पढ़ना नहीं है, पृथ्वी के विकास से संबंधित जो संकल्पना है इसको भी अगर हटा दे तो बहुत सारे लोगों ने पृथ्वी के कई सारे पार्ट्स में डिवाइड करके बताया है। मैं आपको बता दूंगा एक, आ, एक लाइन में, उसको आप याद कर लीजिएगा ताकि क्वेश्चंस अगर आए तो आपके गलत ना हो। नेचुरल रिसोर्सेस क्या थे हमारे, जो नेचुरल सोर्स था वो क्या था, इस चीज को समझिए। नेचुरल सोर्स क्या था हमारे पास, तो नेचर का मतलब था कि बहुत एंशिएंट काल से अगर इस चीजों को आप समझते कि भाई आ, पृथ्वी के अंदर क्या है, तो आप ये जरूर जानते कि वॉल्केनिक एरप्शन हो रहा है, ज्वालामुखी विस्फोट हो रहा है, तो इसका मतलब ये है कि पृथ्वी के अंदर आग है। तो हम ये जरूर समझते थे कि पृथ्वी के अंदर कहीं ना कहीं मैग्मा का भंडार है, मैग्मा चैम्बर कहीं ना कहीं है। भूकंप जब आता था तो जब साइंटिफिक डेवलपमेंट्स हुआ तो भूकंप आने का कारण धीरे धीरे पता चल रहा था कि पृथ्वी के अंदर से एनर्जी बाहर निकल रही है। और मैंने आपको कहा कि 1785 तक आते आते हमने सिस्मोग्राफ डेवलप कर लिया, इटालियंस ने किया, और उसके बाद उसमें और भी ज्यादा परफेक्शन आया। 19वीं शताब्दी तक आते आते, 20वीं शताब्दी के लास्ट तक आते आते बहुत ज्यादा डेवलपमेंट्स हमने कर लिया और सिस्मोग्राफ के आधार पे हमने पृथ्वी के आंतरिक लेयर को कई भागों में बांटा। तो याद रखिएगा, अब सिस्मोग्राफ आपका मेजर सोर्स बन गया। तो सिस्मोग्राफ सबसे मेजर सोर्स बना, तो उसी के आधार पे आपको अब पूरा एक्सप्लेन करना है, याद रखिएगा। तो किसके आधार पे करना है? सिस्मोग्राफ के आधार पे, सिस्मिक वेव्स के आधार पे।
समझ रहे हैं इस चीज को? यहां तक अगर मैं आपसे कहूं तो आप इस चीज को समझ रहे हैं। रिप्लाई जरूर दीजिए। अभी जो मैं पूछ रहा हूं कि क्या यहां तक जो फ्लो हमारी चल रही है, क्या इस चीज को आपको समझ में आ रहा है? यस और नो। अगर आप कहेंगे तो इससे भी नीचे मैं अपना स्टैंडर्ड गिरा दूंगा। देखिए, Savindra Singh को पूरा नहीं पढ़ना है, अगर जीएस पढ़ना है तो जितनी बातें मैं आपको बता रहा हूं कम से कम उतना जरूर याद रखिए। इसके बाद मैं ऑथेंटिक चीजों पे आऊंगा। ऑथेंटिक का मतलब जो एग्जाम में पूछा जाएगा उस पे आऊंगा, ताकि आप पूरा कॉन्सेप्ट समझ जाएं। शॉर्ट न्यूज जी सर, ठीक है। अंजलि सिंह, सिद्धार्थ रेड्डी, ठीक है। तो यहां तक आप समझ जाइए। अब अगर मैं आपसे कहता हूं वॉल्केनो और अर्थक्वेक एक अलग चैप्टर है, उसके बारे में विस्तार से बताऊंगा, जो साइंटिफिक डेवलपमेंट। नोट कर लीजिए इस चीज को कि कोई भी एकेडमिक किताब, चाहे Savindra Singh हो, माजिद हुसैन हो, जब भी भूगोल को समझाएंगे तो वो पूरे एंशिएंट काल से लेके अब तक का डेवलपमेंट समझाएंगे। लेकिन आपकी यूपीएससी क्या पूछेगा आपसे, पीसीएस क्या पूछेगा, जो अभी का रेलिवेंट सोर्स है। हाँ, ये कॉन्सेप्ट बनाने के लिए बहुत अच्छा है कि इनका डेवलपमेंट्स कैसे हुआ। जैसे अगर हम पृथ्वी के आंतरिक संरचना की जानकारी जाने तो कैसे जाने, सोर्स क्या-क्या था हमारा, हमने अगर कल्पना भी किया तो किन चीजों को लेकर किया ताकि हम यहां तक पहुंच पाए। लेकिन आपको उन सब चीजों को एक कॉन्सेप्ट के रूप में जरूर जानना है, लेकिन आपको पढ़ना वही है जो एग्जाम में पूछा जाना है। इसलिए मैंने ब्रीफ कर दिया कि Savindra Singh ने इन चीजों की चर्चा अभी आपसे करी है, ठीक है। अब, अब अगर मैं आगे आपसे अगर बात करूं, अगर आगे बात करूं वॉल्केनिक इरप्शन या अर्थक्वेक के बारे में, तो यहां पे वॉल्केनिक इरप्शन और अर्थक्वेक की जानकारी अभी मैं नहीं दूंगा, internal structure of earth की जानकारी मैं दूंगा। अब जरा सोचिए, सोचिए, ये तीन चीज हमारे सोर्स थे, लेकिन क्वेश्चन कहां कहां से पूछा जाएगा? तो क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा कहां कहां से, तो टेम्परेचर से संबंधित आपसे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे कि पृथ्वी के अंदर किस रेट से टेम्परेचर बढ़ता है, ठीक है, बस ये रेट पूछा जाता है। लेकिन मैं आपको डिटेल में समझाऊंगा पूरा कॉन्सेप्ट से, ताकि आपके दिमाग में पूरा घुस जाए कि टेम्परेचर का क्या कॉन्सेप्ट है। डेंसिटी पृथ्वी के अंदर कैसे कैसे जाती है, कैसे कैसे बढ़ती है, उसके बारे में टोटल एक ग्राफ पे मैं आपको बताने वाला हूं। प्रेशर कैसे कैसे बढ़ता है उसके बारे में भी पूरा मैं आपसे चर्चा करने वाला हूं कि भाई नीचे कैसे कैसे प्रेशर बढ़ता है और उसका टोटल कॉन्सेप्ट क्या है। अब सवाल है कि जब यहां से क्वेश्चंस अगर आपसे पूछे जाएंगे तो वो तो अभी मैं एक्सप्लेन करूंगा, उससे सारे क्वेश्चंस बन जाएंगे। अगर आप नहीं भी लिखते हैं तो मैं आपके दिमाग में इतना घुसा दूंगा कि आप समझ जाएंगे, सारे कॉन्सेप्ट सही हो जाएगा एग्जाम में क्वेश्चंस। लेकिन जरूरी है कि आज दूसरा चैप्टर है, अगर आपने मेंटेन किया हुआ है नोट्स तो आप जरूर कीजिए।
पृथ्वी से संबंधित जो साक्ष्य हैं मैं आपको बता देता हूं। जब पृथ्वी के संबंधित कोई सिद्धांत आप देते हैं, जैसे ये वाला जो पोर्शन है, मैंने आपको कहा कि hypothesis from the origin of earth, कुछ विद्वानों ने जब सिस्मोग्राफ का आविष्कार हुआ, भूकंप का आविष्कार हो गया, भूकंपीय तरंगों को जानने के बारे में हम सिस्मोग्राफ का डेवलपमेंट कर दिए, तो कुछ लोगों का कहना था कि पृथ्वी के अंदर दो लेयर है, कुछ लोगों का कहना था कि पृथ्वी के अंदर तीन लेयर है, कुछ लोगों का कहना था कि पृथ्वी के अंदर चार लेयर है। तो ये क्वेश्चन आपसे जरूर पूछा जाता है कि किस विद्वान ने कहा कि पृथ्वी के अंदर दो ही लेयर है, किस विद्वान ने कहा कि पृथ्वी के अंदर तीन लेयर है, सी, सियाल, सीमा, नीफे, ये आपसे क्वेश्चंस पूछा जाएगा। तो कुछ ऐसे हाइपोथेसिस हैं जो पहले इमेजिनेशन पे आधारित थे, और इमेजिनेशन किस आधार पे था, तो वो भी थोड़ा सा साइंटिफिक था। देखिए परफेक्शन एकाएक तो आता नहीं है, जैसे अगर कोई इंस्ट्रूमेंट अगर बना तो इंस्ट्रूमेंट को चलाना भी तो आना चाहिए, इंस्ट्रूमेंट का परफेक्शन भी तो चाहिए। ऐसा नहीं है आज हमारे पास फाइव जी है, लेकिन इससे पहले क्या था, फोर जी था, था तो हमारे पास मोबाइल, लेकिन इसका क्या था, अपग्रेडेशन होता चला गया, तो नॉलेज उतना ही बेहतर हम सीखने लगे। आज के डेट में जो करंट अपडेट है उसके बारे में आपको जानना है, एक्यूरेसी के साथ जानना है। लेकिन फिर भी जो पहले स्वैस महोदय थे उन्होंने कितने आधार पे बांटे, तो याद रखिएगा कुछ चीजों को आपको लिखना जरूरी है। जैसे याद रखिएगा सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है स्वैस महोदय के बारे में, याद रखिएगा स्वैस, स्वैस महोदय याद रखिएगा पूछा जाता है कि किसने पृथ्वी के इंटरनल स्ट्रक्चर को सियाल सीमा नीफे में कन्वर्ट किया था। सियाल सीमा नीफे, याद रखिएगा सियाल सीमा नीफे, ये क्वेश्चन इतना बार पूछा गया है, याद रखिएगा स्वैस महोदय ने, याद रखिएगा ये कौन थे, तो स्वैस महोदय, याद रखिएगा। आपको ईयर भी नहीं याद रखना है, सिर्फ आपको याद रखना है कि किस महोदय थे, कौन से महोदय थे जिन्होंने सियाल और सी, सियाल सीमा नीफे तीन लेयर में पृथ्वी को बांटा था। हम धीरे धीरे आ रहे हैं वहां पे जहां पे आप जाएंगे। दूसरा, अगर मैं आपसे क्वेश्चंस करूं कि भाई अगर स्वेस महोदय थे तो स्वेस महोदय ने तो याद रखिएगा। उसी तरह से आपसे पूछा जाता है कि कि कौन से महोदय थे, याद रखिएगा। यहां पे मैं आपको एक और चीज दे देता हूं, होम्स, होम्स का नाम याद रखिएगा, होम्स महोदय का नाम याद रखिएगा। ये भी आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है। क्या पूछा जाता है कि कौन से महोदय थे, यानी कौन से साइंस ज्योग्राफर थे जिन्होंने पृथ्वी को सिर्फ दो ही लेयर में बांटा था। तो दो लेयर का मतलब था, पहला लेयर था ये जिसको क्रस्ट कहा था, भू प्रॉपर्टी, याद रखिएगा कि पहला जो था ये भू प्रॉपर्टी था, और दूसरा उन्होंने बांटा था सबस्ट्रैटम, याद रखिएगा सबस्ट्रैटम।
सबस्ट्रेटम। याद रखिएगा, इसको हम कहते हैं अधा स्तर। अधा स्तर का मतलब होता है कि एक तो सॉलिड पार्ट है जो भूपर्पटी कहलाता है और उसके नीचे वाला जो कंप्लीट पार्ट है उसको सबस्ट्रेटम कहते हैं। तो याद रखिएगा, होम्स जो महोदय थे, याद रखिएगा, इन्होंने क्या किया था, दो पार्ट्स में बांट दिया था, सिर्फ टू लेयर में। स्वेस और होम्स के बारे में तो आप जान गए। और उसके अलावा अगर आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाए, हम्म हाँ, उसी तरह से याद रखिएगा, सिर्फ दो, हाँ ये दो जो है बहुत ही ज्यादा पूछे गए हैं। इसके अलावा आप याद नहीं भी करें तो आपका कोई हेल्थ में प्रॉब्लम नहीं आएगा। याद रखिएगा, वो सारे लोग भी जो नेट जेआरएफ का भी तैयारी करते हैं उसमें भी यही पूछा जाता है। और जेफरीज महोदय ने चार लेयर में बांटा था, ये सब आपको नहीं याद करना है। तो कुछ सविंदर सिंह में जो चीजें दी गई हैं कि जेफरीज ने कितने लेयर में बताया, स्वेस ने कितने लेयर में बताया, ये ऑथेंटिक अब नहीं है, ये अब क्वेश्चंस नहीं पूछा जाएगा, ये पुराने हो गए हैं। लेकिन एक लाइन के क्वेश्चंस इसलिए पूछा जाता है कि इन सारे ज्योग्राफर्स को हमें जिंदा करके रखना है, यानी उनके नाम को आगे बढ़ाना है। ये अच्छे साइंटिस्ट थे, स्वेस थे, होम्स महोदय थे, इन्होंने अच्छे अच्छे थियरी दिए थे, तो इनके नाम को हम हटा नहीं सकते, इनकी कही गई बातों को हम टाल नहीं सकते। जैसे ऐसे ही बात आप समझ जाइए, जैसे एपीजे अब्दुल कलाम अगर कोई चीज कहते हैं तो उनको हम हेडिंग कहते हैं तो वो हेडिंग बन जाता था। तो हमारे यहाँ जो वैसे महापुरुष हैं जिनका योगदान बहुत ज़्यादा है, वो अगर कुछ कह गए हैं ज्योग्राफी में तो उसको हम काट नहीं सकते। तो दो विद्वान को ये जरूर याद रखिएगा, स्वेस और होम्स ने। तो होम्स ने दो परत बताए थे और स्वेस ने तीन परत। सबसे ज्यादा क्वेश्चन स्वेस के बारे में पूछा गया, सियाल सीमा नीफे कितने, किसने कहा था, स्वेस ने कहा था। इस चीज को हम्म तीन लेयर कॉन्सेप्ट कौन बताया, तो स्वेस महोदय याद रखिएगा, तीन लेयर कॉन्सेप्ट। अब आते हैं इन सब चीजों के बाद, मैंने आपको कहा कि ये सब तो एक बहुत ज्यादा वैसा अनुमान था जो सिस्मोग्राफ बना और तुरंत इन लोगों ने इमेजिन करना शुरू किया। कुछ लोगों, जेफरीज महोदय ने कुछ ऐसे भूकंप के आधार पे गणना कर दी कि यहाँ पे हो सकता है कि यहाँ पे एक लेयर है और ये इंटरमीडिएट लेयर होगा या ये सबस्ट्रेटम होगा। अब इसमें आपको नहीं उलझना है, याद रखिएगा, इसमें आपको नहीं उलझना है। अब जो मैं बता रहा हूं वो बड़ा ऑथेंटिक होगा, उसके बाद आप आगे बढ़ेंगे। अब आइए internal structure of earth के बारे में जो आईएएस में पीसीएस में क्वेश्चंस आपसे पूछा जाएगा वो किस बेस पे होगा। सवाल उठता है कि वो किस बेस पे होगा, और उसकी समझ कैसे डेवलप करनी है। तो मैंने आपको कहा जब 1935 हम आए, 1935 के बाद या 20वीं शताब्दी के बिल्कुल मध्य तक आते आते ये चीज पूरा क्लियर हो गया। क्यों? क्योंकि हमारा सिस्मोग्राफ परफेक्शन के साथ आ गया। और 1960 में याद रखिएगा एक और थियरी आई थी, बहुत ही इंपॉर्टेंट थियरी, जिसका नाम था प्लेट टेक्टोनिक थियरी। याद रखिएगा क्या था? प्लेट टेक्टोनिक थियरी और सी फ्लोर स्प्रेडिंग, जो सागर नितल। तो उसके बाद और परफेक्शन बढ़ गया और लास्ट में सारे लोगों ने सिस्मोग्राफ ने, सिस्मोग्राफ के आधार पे, सिस्मिक वेव्स के आधार पे सारे लोगों ने कहा कि इसका लगभग एक ही मत निकलता है कि पृथ्वी में तीन लेयर हैं, जिसका नाम है क्रस्ट, मेंटल और कोर। तो अब आइए हम उसकी बात करते हैं जहां हम बात करते हैं कि पृथ्वी में क्रस्ट है, मेंटल है और कोर है। ये जो आप इमेज देख रहे हैं, ये इमेज या फिर ये इमेज, ये किसके आधार पे डेवलप किया गया? तो याद रखिएगा ये सिस्मोग्राफ या सिस्मिक वेव्स के आधार पे, तो भूकंपीय तरंगों के आधार पे हम पूरे लेयर के बारे में जानते हैं। अब आपको ये प्रॉब्लम होगा कि सर भूकंपीय तरंगों के आधार पे हम पृथ्वी को क्रस्ट, मेंटल, कोर में अगर बांटते हैं तो हम कैसे बांटते हैं, तो वो भी मैं आपको बताऊंगा कि कैसे इसको बांटा गया है। लेकिन फिलहाल आपको ये जानना है कि पृथ्वी में जो लेयर बनाए गए हैं उसका डेवलपमेंट्स कैसे हुआ है। तो आइए उसके बारे में जानते हैं। तो यहां तक आपका जो कॉन्सेप्ट होगा ये क्लियर हो रहा है। अब यहां से आपको राइट डाउन करने शुरू कर देने हैं। जो भी मैं बता रहा हूं एक एक लाइन छाप दीजिएगा जो अब मैं बताने जा रहा हूं। अब तक तो कॉन्सेप्ट था, क्योंकि कॉन्सेप्ट में आप समझ गए होंगे कि पृथ्वी के इंटरनल स्ट्रक्चर्स को जानने के लिए बहुत पहले से हम क्या-क्या कर रहे हैं। ठीक है, अब हमें वो जानना है जो ऑथेंटिक है, जो मॉडर्न युग में किताबों में छापी गई है, जो एग्जाम में क्वेश्चंस पूछा जा सकता है। तो इन सब चीजों को याद रखिएगा। अब हम उसी की तरफ चलते हैं। तो सबसे पहले अगर मैं आपसे कहूं कि ठीक है अगर उधर चलना है तो सबसे पहले एक प्लेन पेपर पे आपको बनाना सीखना होगा। क्या सीखना होगा? तो सबसे पहले देखिए, अगर मैं आपसे कह रहा हूं कि पृथ्वी अगर गोल है, सपोज कीजिए, जैसे अगर मैं आपसे कहूं कि ये पृथ्वी क्या है, ये गोल है, लेकिन अगर इसके अंदर आप चले जाएं तो हो सकता है कई तरह की स्ट्रक्चर्स आपको देखने को मिल जाए। हो सकता है कि पृथ्वी में नीचे जैसे जैसे जाए टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हो जाए, कोई ऐसा लेयर मिल जाए जहां मैग्मा है, हो सकता है कोई ऐसा जगह मिल जाए जहां पे आपको पता ही नहीं चले ये है क्या मैटर। तो पृथ्वी के अंदर अगर घुसना है तो इसका एक कटिंग बाहर निकालते हैं, समझ गया ना।
तो अब अगर मैं आपसे कहूं कि इसका एक कटिंग, जैसे इसको हम क्या कहते हैं, तरबूजे का एक कटिंग, जैसे अगर तरबूजे को आप पृथ्वी समझते हैं, क्योंकि पृथ्वी बिल्कुल वैसे ही समझ लीजिए गोल है, थोड़ा सा एलिप्टिक, थोड़ा सा आप जियोइड शेप में समझ लीजिए, ऊपर और नीचे से धसी हुई है। लेकिन अगर एक कटिंग हम निकालते हैं तो जरा देखिए इसका पूरा फिगर कैसे बनता है, ऐसे ही बनता है। और इसको आप हाथ से बनाइए तो ज्यादा बेहतर होगा। जैसे अगर मैं आपसे कहूं कि पृथ्वी में अगर आपको इमेज लेना है, सपोज कीजिए पृथ्वी में अगर आपको इमेज लेना है तो सबसे पहले यहां देखिए सबसे ऊपरी वाला पार्ट है ये, और सबसे ऊपरी वाले पार्ट से लेकर के हम पृथ्वी के सेंटर तक की अगर बात करें, यानी पृथ्वी का सेंटर का मतलब होता है कि एक तरबूजे का कटिंग ऐसे निकालते हैं अगर पृथ्वी से, तो सबसे ऊपरी पार्ट्स, अगर मैं आपसे मान लूं कि सबसे ऊपरी पार्ट अगर मैं आपसे कहूं तो सबसे ऊपरी पार्ट्स का मतलब है कि ये वाला जो पार्ट है इसकी बात हो रही है। सबसे ऊपरी पार्ट्स की बात यहां पे कौन से पार्ट्स, तो ये जो पार्ट है इस पार्ट्स की बात हो रही है। अगर मैं आपसे कहूं कि सबसे ऊपरी जो पार्ट है, ये वाला जो पार्ट है जो सॉलिड अवस्था में है, ये सॉलिड अवस्था में है, सॉलिड अवस्था में है, तो सॉलिड अवस्था वाला जो पार्ट है जो पूरा ठोस हो चुका है उसको हम क्या कहते हैं, तो याद रखिएगा इसको हम कहते हैं क्रस्ट। याद रखिएगा हिंदी में इसी का नाम है भूप्रपर्टी, भूप्रपर्टी। अब आप कहेंगे कि सर ये जो क्रस्ट है इसकी गहराई कितनी हो सकती है, तो आज यही क्वेश्चंस अगर मैं आपसे क्वेश्चन करूं कि भाई इसकी गहराई कितनी हो सकती है, तो आप क्या कहेंगे? आप कहेंगे कि सर हर जगह पे एक निश्चित तो हो नहीं सकती है, हो सकता है कहीं ज्यादा ज्यादा मोटा हो, कहीं हो सकता है बहुत ज्यादा पतला हो। तो एवरेज डेप्थ हम जब लेते हैं इस सॉलिड पार्ट की, तो हम कहते हैं लगभग 30 से 35 किलोमीटर इसकी औसतन गहराई होती है, जो एवरेज है, याद रखिएगा। अब आप कहेंगे कि सर ये सॉलिड जो पार्ट है ये बन कैसे गया? तो मैंने आपको कहा था जब बहुत सारा एक्सप्लेनेशन हुआ था कि जब पृथ्वी का निर्माण हुआ था तो इसके पार्ट्स क्या थे मैक्सिमम, जो डुअलिस्टिक अप्रोच में अगर सिद्धांत आप देखेंगे तो उसमें कहा गया कि पृथ्वी निकली कहां से है, सन से निकली है। अब सन से निकली है इसका मतलब कूलिंग प्रोसेस हुआ है। तो कूलिंग प्रोसेस कैसे होता है किसी भी ऑब्जेक्ट में? अगर मैं आपसे कहूं कूलिंग प्रोसेस कैसे होगा, बाहर से अंदर की तरफ होगा तो कि अंदर की से बाहर की तरफ होगा, यानी पहले बाहर वाला पार्ट ठंडा होता है या अंदर वाला, तो आप कहेंगे बाहर वाला पार्ट। तो यही हुआ है, जैसे जैसे टाइम बीतता चला जाएगा इसकी मोटाई यानी सॉलिड पार्ट की मोटाई बढ़ेगी, क्योंकि कूलिंग प्रोसेस या शीतलन की प्रक्रिया और ज्यादा होगी, याद रखिएगा। तो अगर ये जो कॉन्सेप्ट है आप समझ रहे हैं इसको।
तो इसका मतलब है जो ऊपरी पार्ट है, इसका जो ऊपरी पार्ट आप देख रहे हैं ये क्या है, जो ऊपरी पार्ट है ये याद रखिएगा ये क्या कहलाता है, ये कई नामों से जाना जाता है, उसको मैं आपको बाद में बताऊंगा। लेकिन अगर मैं आपसे ये कह रहा हूं कि जैसे जैसे इस पृथ्वी में नीचे की तरफ जाएंगे, तो जैसे जैसे आप इस पृथ्वी में नीचे की तरफ जाएंगे, अगर मैं आपसे कहूं कि नीचे की तरफ जाएंगे तो टेम्परेचर क्या होगा, बढ़ेगा या घटेगा, मुझे बताइए टेम्परेचर क्या होगा? हम्म तो टेम्परेचर जैसे जैसे आप नीचे की तरफ जाएंगे टेम्परेचर बढ़ता चला जाता है। तो मैंने आपको कहा कि टेम्परेचर किस रेट से बढ़ेगा, तो याद रखिएगा तापमान बढ़ता है 32 मीटर पे 1 डिग्री सेल्सियस। याद रखिएगा कितना, तो 32 मीटर अगर आप नीचे जाते हैं तो ये 1 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर बढ़ता है। और इस हिसाब से अगर आप नीचे चले जाएंगे तो आप देखेंगे एक ऐसा जगह आता है, जैसे आप देखेंगे एक ऐसा जगह आता है जब पृथ्वी के नीचे ये जो पार्ट आप देख रहे हैं क्रस्ट के नीचे वाला पार्ट पिघल चुका होता है। तो याद रखिएगा ये जो पार्ट है ये पिघला हुआ पार्ट है कहां पे, तो याद रखिएगा ये पार्ट्स वहां पे पिघल जाता है। हम्म तो पिघला हुआ पार्ट्स कहां पे है, तो क्रस्ट के जस्ट नीचे आप देखेंगे तो ये पिघली हुई अवस्था में है। याद रखिएगा जो पिघली हुई अवस्था है इसको हम कहते हैं मैग्मा चैम्बर। क्या कहते हैं? This is called magma chamber. याद रखिएगा ये जो मैग्मा चैम्बर है इसका एक दूसरा नाम भी है, हिंदी में भी इसको मैग्मा चैम्बर ही लिख सकते हैं, और इसका एक दूसरा भी नाम है तो ये एस्थेनोस्फीयर के नाम से जाना जाता है। क्या कहते हैं इसको? एस्थेनोस्फीयर। हिंदी में इसका नाम है दुर्बल मंडल। याद रखिएगा क्या नाम है इसका? दुर्बल मंडल। तो जैसे जैसे आप नीचे जा रहे हैं यहां पे टेम्परेचर बढ़ रहा है और चट्टानें पिघली अवस्था में आ गई हैं। अब आप कहेंगे सर कि क्या ऐसा हो सकता है कि 32 मीटर नीचे जाएं और 1 डिग्री सेल्सियस अगर टेम्परेचर बढ़े तो क्या यह संभव है कि इतनी गहराई पे, यानी कितनी, 30 किलोमीटर के आसपास इतना ज्यादा टेम्परेचर हो जाएगा जिससे मैग्मा बन जाए? तो यहां पे एक क्वेश्चन ये बनता है कि मैग्मा को बनने के लिए कितना टेम्परेचर चाहिए? अगर यहां मैग्मा चैम्बर है इसका मतलब है 1100 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर से ऊपर अगर आप जाएंगे तभी वो मैग्मा बनेगा। तो इसका मतलब है कि यहां पे अगर मैग्मा बना है तो नॉर्मल इंक्रीज रेट से नहीं बन सकता, और नॉर्मल इंक्रीज रेट से बनेगा भी नहीं क्योंकि 1100 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर नहीं हो पाएगा।
तो यहाँ पे अगर टेम्परेचर बढ़ा, यहाँ पे अगर टेम्परेचर बढ़ा तो इसका कारण क्या है, याद रखिएगा। जियोलॉजिस्ट का नाम सुना है? जियोलॉजिस्ट क्या करते हैं? भूगर्भ शास्त्री उनको कहते हैं। जब भूगर्भ शास्त्री ने बहुत सारा इन्वेंशन किया मॉडर्न युग में, बहुत लास्ट में जाके, तो देखा कि 30 किलोमीटर के नीचे और 80 किलोमीटर तक एक्सटेंडेड नीचे गहराई में आप देखेंगे बहुत सारे रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स पाए जाते हैं। तो अगर मैं आपसे कहूं कि जो एस्थेनोस्फीयर या दुर्बल मंडल या मैग्मा जो बना है, ये मैक्सिमम किसके कारण बना? क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स पाए जाते हैं। तो रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स किसको कहते हैं? जैसे अगर मैं कहूं आणविक ऊर्जा क्या होती है, जैसे यूरेनियम है, यूरेनियम भारी मात्रा में पाया जाता है। तो याद रखिएगा, अगर आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाए, याद रखिएगा ये सारे कॉन्सेप्ट के रूप में आपको बनाना है, कॉन्सेप्ट के रूप में आपको आगे चलना है। तो अगर मैं आपसे कहूं कि नीचे अगर आप जा रहे हैं और टेम्परेचर बढ़ रहा है और मैग्मा आ रहा है, इसका मतलब ये हुआ कि मैग्मा चैम्बर के निर्माण का कारण क्या है? क्योंकि नॉर्मल इंक्रीज रेट से ये टेम्परेचर 1100 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर नहीं हो पाएगा। तो इसका कारण क्या है? इसका कारण है रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स। तो याद रखिएगा ये क्या है, this is radioactive elements. तो एक क्वेश्चन तो आपका बन गया कि एस्थेनोस्फीयर की मोल्टेन स्टेट होने का कारण क्या है, कारण क्या है। तो अब अगर आपसे मैं कहूं कि रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स, उतना तो समझ गए, यहां तक तो क्लियर है, लेकिन आप कहेंगे सर ये मोल्टेन स्टेट का मतलब होता है लिक्विड स्टेट, यानी तरल अवस्था। तो क्या ये जो तरल अवस्था है ये क्रस्ट का पार्ट है या दूसरे लेयर का पार्ट है? आप ये पूछ सकते हैं ना कि क्रस्ट के नीचे क्या है। तो क्रस्ट के नीचे अगर आप आएंगे तो आपको एक दूसरा लेयर मिलेगा, मेंटल, मेंटल लेयर, और मेंटल को हम कहते हैं प्रवार। याद रखिएगा हिंदी में इसको हम क्या कहते हैं, प्रवार। अब मैं आपको बता रहा हूं, जो मैं अभी बता रहा हूं ये पूरा साइंटिफिक है। साइंटिफिक का मतलब अभी जो एक्सप्लेन आप कर रहे हैं बिल्कुल उसी के हिसाब से कर रहे हैं, याद रखिएगा। अभी जो एक्सप्लेनेशन मैं कर रहा हूं ये एक्सप्लेनेशन बिल्कुल आपको जो सोच सीखना है, समझना है, उसी के आधार पे मैं कर रहा हूं। समझ रहे हैं ना, जो एग्जाम में क्वेश्चंस आ सकते हैं। तो इसका मतलब जो मैग्मा चैम्बर है, ये जो मैग्मा चैम्बर है इसका मतलब है ये अपर मेंटल है, ऊपरी मेंटल है। याद रखिएगा मैग्मा चैम्बर किसका पार्ट है, अपर मेंटल का पार्ट है, यानी जो मेंटल का ऊपरी हिस्सा है उसका पार्ट है, याद रखिएगा। तो इतना राइट डाउन आप कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं आप बताते चले जाइएगा। तो यहां तक ठीक है? हाँ नीतीश राज समझ रहे हैं? हम्म, हम्म, तो यहाँ तक आप समझ रहे होंगे, यहाँ, यहाँ, यहाँ तक आप समझ रहे हैं, उसके आगे मैं आपको समझाता हूँ। हम्म, सिद्धार्थ रेड्डी सही है सब? हाँ, अंजलि सिंह, नीतीश राज, ठीक है। अब आइए, अब अगर मैं आपसे कहूँ कि जो मेंटल है वो कहाँ तक है, तो याद रखिएगा जो मेंटल है इसका जो विस्तार है ये 2900 किलोमीटर तक है, 2900 किलोमीटर तक है। इस मेंटल का जो विस्तार है वो कितना तक किलोमीटर है, 2900 किलोमीटर है। और अगर आप चले जाएँ नीचे, अगर मैं आपसे कहूँ कि भाई नीचे यहाँ तक चले जाएँ, सेंटर ऑफ the earth, अगर मैं आपसे कहूँ पृथ्वी के अगर केंद्र तक चले जाएँ तो यहाँ तक अगर आप आएँगे तो इसकी गहराई कितनी है, तो 6371 किलोमीटर। याद रखिएगा कितनी है, 6371 किलोमीटर। इसका मतलब अगर मैं आपसे कहूँ कि ये अगर पृथ्वी है, मान लीजिए ये पृथ्वी है, तो पृथ्वी का जो सेंटर है, इसका मतलब ये क्या हो गया, ये पृथ्वी का अगर सेंटर है, this is the radius, इसकी त्रिज्या हो गई, त्रिज्या है ना, तो ये कितने किलोमीटर की है, यानी 6371 किलोमीटर का है। इसका मतलब है लगभग 6400 किलोमीटर पृथ्वी का केंद्र है। इसका मतलब अगर मैं कहूँ इसका डायमीटर कितना होगा, तो अगर मैं आपसे इसका डायमीटर पूछूँ तो कितना होगा इसका डायमीटर, तो आप कहेंगे 12800 लगभग, लगभग यानी अप्रॉक्स, ये कितना होगा 12800 किलोमीटर। समझ रहे हैं? हम्म, ठीक है, तो यहाँ तक तो आप समझ रहे हैं। तो इसका मतलब रेडियस और डायमीटर जस्ट डबल होता है, वो तो आप समझ रहे हैं। अब आप कहेंगे सर 2900 किलोमीटर, 2900 किलोमीटर से नीचे अगर मैं बात करूँ तो ये कौन सा है पार्ट्स, तो ये याद रखिएगा this is the core parts, याद रखिएगा। तो तीन पार्ट्स तो आप समझ गए, तीन पार्ट्स तो आप समझ गए, कहाँ से कहाँ तक, तो सॉलिड जो क्रस्ट है, मेंटल, फिर कोर, समझ गए। अब आप कहेंगे कि सर कौन से लेयर की क्या अवस्था है, तो जरा देखिए मैं आपको बता देता हूँ। जो, जो क्रस्ट है, जो सबसे ऊपरी वाला पार्ट है, ये क्रस्ट है, ये सॉलिड है, याद रखिएगा, ये कंप्लीट सॉलिड है, ठोस है, और यही कारण है कि इसको हम लिथोस्फीयर भी कहते हैं। तो याद रखिएगा इसको हम लिथोस्फीयर या इसका दूसरा नाम हिंदी में अगर आप देखेंगे तो स्थल मंडल के नाम से इसको हम जानते हैं। समझ गए, this is called स्थल मंडल, याद रखिएगा। क्या कहते हैं इसको, स्थल मंडल। अब जैसे जैसे नीचे जा रहे हैं तो टेम्परेचर बढ़ रहा है, ये तो आप देख रहे हैं, नीचे जा रहे हैं तो टेम्परेचर बढ़ रहा है, और यहाँ अपर मेंटल जो ऊपरी मेंटल है यहाँ पे एक पिघला हुआ अवस्था बन गया जिसको हम मैग्मा चैम्बर कहते हैं। अब थोड़ा मैग्मा चैम्बर के ऊपर थोड़ा कॉन्सेप्ट मैं आपको बता देता हूं। अब मुझे बताइए, मैग्मा चैम्बर जो बना है उसका कारण क्या था? तो आपने कहा कि रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स था, तो रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स या यूरेनियम का कॉन्सेंट्रेशन था। तो आप मुझे बताइए कि यूरेनियम का कॉन्सेंट्रेशन हर जगह एक जैसा होगा? अगर मैं आपसे क्वेश्चन करूं कि भैया क्या यूरेनियम का कॉन्सेंट्रेशन हर जगह एक जैसा होगा, तो आप कहेंगे नहीं सर, एक जैसा नहीं होगा, हर जगह एक जैसा नहीं होगा। तो इसका मतलब मैग्मा चैम्बर कंटिन्यूअस लेयर होगा या डिसकंटिन्यूअस लेयर होगा? तो आप कहेंगे सर डिसकंटिन्यूअस लेयर होगा। जहां पे रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स की प्रचुरता होगी वहां पे ये लेयर बहुत स्पष्ट होगा, और जहां पे नहीं होगी वहां पे लेयर बहुत पतला होगा या नहीं भी हो सकता है, एब्सेंस हो सकता है। इसका मतलब यहां पे राइट डाउन कर लीजिएगा कि magma chamber is not the continuous layer. ये एक सतत श्रृंखला नहीं है, ये डिपेंड करता है रेडियो एक्टिव एनर्जी के एक्युमुलेशंस पे। जहां पे accumulations of radioactive elements ज्यादा होगा वहां पे ये डेवलप्ड होगा, अन्यथा नहीं होगा। समझ गया ना? हाँ, अब जरा देखिए आगे हम चलते हैं और देखते हैं, आगे हम चलते हैं देखते हैं। तो ये समझ गया मेंटल। अब जैसे जैसे आप नीचे जाएंगे, नीचे जाएंगे, इस रेट पे आपका टेम्परेचर बढ़ रहा है 32 मीटर प्रति 1 डिग्री सेल्सियस। तो यहां तक आते आते फिर से टेम्परेचर इतना हो जाता है कि चट्टानें फिर से पिघल जाती है। इस रेट पे जब आप नीचे आएंगे तो आप याद रखिएगा जो कोर का जो ऊपरी पार्ट है, याद रखिएगा ये जो ऊपरी वाला पार्ट्स है ये पिघल जाता है। तो ऊपरी पार्ट्स का मतलब कौन सा पार्ट्स, तो याद रखिएगा ये वाला जो पार्ट्स है ये पिघल जाता है। तो अब देखिए जो कोर का ऊपरी पार्ट आप देख रहे हैं ना, ये पिघल गया। ये पिघलने का कारण क्या है? अगर मैं आपसे कहूं कि ये पिघलने का कारण क्या है, कोर का जो ऊपरी पार्ट है ये पिघल गया। ये वाला पार्ट्स आप देख रहे हैं ना, this is this part, जो आउटर पार्ट है ये पिघला हुआ है, आउटर पार्ट पिघल गया। तो इसका मतलब है कि कोर में दो पार्ट्स हैं। जरा देखिए इसको यहाँ पे समझने की कोशिश करिए कि यहाँ पे कोर में दो पार्ट्स हैं। जैसे अगर मैं यहां से लेकर यहां तक अगर मैं बात करूं तो ये कोर है, ये टोटल कोर है। लेकिन अगर मैं इसकी बात करूं तो ये आउटर कोर, बाहरी कोर इसको कहते हैं, बाहरी कोर। और ये वाला जो पार्ट आप देख रहे हैं, ये यहां से लेकर यहां तक वाला पार्ट, इसको हम कहते हैं इनर कोर।
इसको क्या कहते हैं? This is the inner core. अब सवाल है कि जो इनर कोर है ये लिक्विड अवस्था में क्यों आ गया? अगर मैं आपसे कहूं ये लिक्विड अवस्था में क्यों आ गया, तो लिक्विड अवस्था में इसलिए आया कि जैसे जैसे आप नीचे की तरफ जा रहे हैं टेम्परेचर बढ़ता जा रहा था और नॉर्मल इंक्रीज रेट से, यहां पे तो इसलिए टेम्परेचर बढ़ गया क्योंकि रेडियो एक्टिव एलिमेंट है, लेकिन इस रेट पे जैसे जैसे आप नीचे की तरफ जाएंगे टेम्परेचर बढ़ जाएगा। और यहां पे जब आप बात करते हैं कि जहां से मेंटल शुरू हुआ है, कहां से, तो उनतीस सौ किलोमीटर से, वहां टेम्परेचर लगभग फिर से पच्चीस सौ से ऊपर तीन हजार डिग्री सेल्सियस तक चला जाता है और फिर से ये मेंटल, सॉरी कोर का ऊपरी पार्ट पिघल जाता है। लेकिन अगर मैं आपसे कहूं कि ये जो पार्ट है इनर कोर, ये सॉलिड अवस्था में है, याद रखिएगा ये जो नीचे वाला पार्ट आप देख रहे हैं this is in solid state, ये वाला जो पार्ट है सबसे नीचे वाला जो पार्ट है ये एक सॉलिड अवस्था में। अब आप कहेंगे कि जो सर इनर कोर है वो सॉलिड अवस्था में क्यों आ गया, सॉलिड अवस्था में क्या हो गया? तो यहां तक पहले समझ गया ना, आगे तो मैं समझा दूंगा आपको, यहां तक तो आप समझ गए। हम्म, नीतीश राज, सिद्धार्थ रेड्डी, यहां तक क्लासेस आप लोगों को समझ में आ रही है? देखिए थियरी क्लास आपको करना बहुत जरूरी है क्योंकि थियरी पे पूरा बेस्ट होता है आपका नॉलेज। अगर थियरी आप मैक्सिमम कर लेते हैं, कॉन्सेप्चुअल क्लासेस मैक्सिमम कर लेते हैं, तो आपको कोई अलग से पढ़ना नहीं पड़ेगा और सिर्फ उसके बाद एमसीक्यू आप ट्राई करते रहिए, उसके बाद आपको लगेगा कि अब मेरे लिए ज्योग्राफी बहुत इजी है। ठीक है, हाँ क्लियर है। नोट्स डेवलप्ड हो रहा है, नोट्स बना रहे हैं, नोट्स बहुत अच्छा बनना चाहिए। अब अगर मैं आपसे कहूं कि यहां पे कॉन्सेप्ट क्या है, यहां सॉलिड क्यों होंगे, यहां तक तो क्लियर है। देखिए क्रस्ट क्यों बना सॉलिड, तो इसका मतलब है कूलिंग प्रोसेस, ठंडा हो गया इसलिए बन गया। मैग्मा चैम्बर जो बना, जिसको हम एस्थेनोस्फीयर कहते हैं, उसका निर्माण लिक्विड क्यों हुआ, तो ये आप जानते हैं अच्छी तरह से कि लिक्विड इसलिए हुआ, लिक्विड क्यों हुआ, तो लिक्विड तो इसलिए हुआ ताकि वहां पे रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स है, अगर नहीं होगा तो वो नहीं हो पाएगा, समझे। मेंटल का मैक्सिमम जो पार्ट है, याद रखिएगा ये सॉलिड है।
मेंटल का जो अधिकतर पार्ट है ये याद रखिएगा सॉलिड है। सॉलिड का मतलब ठोस अवस्था में है। और क्यों है? क्योंकि इस रेट पे 32 मीटर 1 डिग्री सेल्सियस इंक्रीज जो हो रहा है उस रेट पे यहां का टेम्परेचर नहीं बढ़ेगा। इसका मतलब है कि यहां से लेकर यहां तक टेम्परेचर, यहां से लेकर यहां तक ये सॉलिड है, बीच में कहीं कहीं लिक्विड है जहां रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स है। समझ गए? अब ये जो आउटर कोर है ये लिक्विड इसलिए हुआ क्योंकि इस रेट पे टेम्परेचर बढ़ते बढ़ते 2500 से 3000 हो गया तो लिक्विड हो गया। समझ गए? लेकिन इनर कोर सॉलिड क्यों हुआ अब आपके बा-, आपको ये पता नहीं चला, तो उसके बारे में सबसे पहले आपको बताना है। अब जरा देखिए, अब देखिए सबसे पहले मुझे बताइए, ये जो क्रस्ट है, बहुत सारे लोगों ने इसको कहा है सियाल लेयर। जैसे आपको स्वेस ने कहा सियाल, सीमा, नीफे, तो याद रखिएगा क्रस्ट को हम सियाल लेयर भी कहते हैं। तो क्रस्ट का एक दूसरा नाम सियाल भी है। क्यों है? क्योंकि इसका मैक्सिमम पार्ट सिलिका और एल्युमिनियम का बना हुआ है। याद रखिएगा सिलिका और एल्युमिनियम का बना हुआ है। वैसे अगर आपसे पूछा जाए कि क्रस्ट में मैक्सिमम कौन सा एलिमेंट्स होता है, अगर आपसे पूछा जाए तो ऑक्सीजन होता है। उसके बाद याद रखिएगा, उसके बाद यानी ऑक्सीजन सबसे ज्यादा होता है। उसके बाद अगर आपसे मैं कहूं कि क्या होता है तो उसके बाद सिलिकॉन होता है। उसके बाद क्या होता है तो याद रखिएगा उसके बाद होता है एल्युमिनियम और तब होता है लोहा, याद रखिएगा। तो ये क्रम याद रखिएगा एलिमेंट्स के हिसाब से। लेकिन अगर मैं इन दोनों को मिला दूं तो ऑक्सीजन से भी ज्यादा हो जाता है, इसलिए इसको हम सियाल लेयर कहते हैं। तो अगर आपसे ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि क्रस्ट में या फिर किस लेयर में एल्युमिनियम की मात्रा, किस लेयर में एल्युमिनियम की मात्रा प्रधानता होती है, यानी मेजोरिटी होती है, वो क्रस्ट लेयर में, इसलिए कि सियाल लेयर है ये, याद रखिएगा। समझ गए? तो क्रस्ट में सबसे ज्यादा एलिमेंट्स तो ऑक्सीजन है, उसके बाद सिलिकॉन, उसके बाद एल्युमिनियम, उसके बाद एफई, लेकिन इसको सियाल लेयर कहते हैं। समझ गए? दूसरा अगर मैं आपसे कहूं कि जो मेंटल है, ये जो मेंटल वाला पार्ट है, इसको क्या कहते हैं, तो याद रखिएगा this is called sima layer. इसको हम क्या कहते हैं? This is called sima layer. Sima का मतलब है इसमें सिलिका और मैग्नीशियम की मात्रा ज्यादा है। याद रखिएगा इसको हम क्या कहते हैं? सिलिका और मैग्नीशियम इसमें बहुत ज्यादा मात्रा में पाया जाता है। तो सिलिका और मैग्नीशियम। दूसरा जो नीफे लेयर है, अगर मैं आपसे कहूं कि ये नीफे, अगर मैं बात करूं तो ये कोड है। नीफे का मतलब होता है निकिल और फेरस, याद रखिएगा क्या कहते हैं इसको? निकिल प्लस फेरस। तो ये निकिल और फेरस है यहां पे, याद रखिएगा।
अब मेरा सवाल क्या है? मेरा सवाल ये है कि अगर मैं आपसे क्वेश्चन करूं कि ये बताइए कि पृथ्वी के अंदर मैग्नेटिक इफेक्ट है, ये तो आप जानते हैं। अगर मैं आपसे कहूं कि पृथ्वी के अंदर मैग्नेटिक इफेक्ट है, और मैं अगर आपसे कहूं कि भाई पृथ्वी के अंदर अगर मैग्नेटिक इफेक्ट है तो पृथ्वी में सबसे ज्यादा मैग्नेटिक इफेक्ट अगर है या मैग्नेट बन रहा है तो कौन बना रहा है? क्रस्ट बना रहा है, कोर बना रहा है या मेंटल बना रहा है? आप मुझे बताइए, क्रस्ट बना रहा है, कोर बना रहा है या मेंटल बना रहा है? जल्दी बताइए। तो कोर में बन सकता है क्योंकि आप जानते हैं वहां नीफे है, निकिल और फेरस है, तो वहीं बन सकता है। ये समझ रहे हैं ना कि वहीं बन सकता है। अब मुझे बताइए कि क्या मैं आपको लोहा दूंगा तो मैग्नेट बना देंगे आप? अगर लोहा दूंगा तो मैग्नेट बना देंगे आप? बताइए। तो बना देंगे आप। लेकिन किसी भी मैग्नेटिक इफेक्ट के लिए सबसे पहले क्या चाहिए होता है? फ्रिक्शन। जैसे मान लीजिए फ्रिक्शन का मतलब घर्षण होता है। जैसे अगर मान लीजिए कि ये पेन है और पेन को मैं यहाँ पे रगड़ दूं तो इसमें स्टैटिक मैग्नेट थोड़ा ही थोड़ी देर के लिए आ गया और कागज के बुरादे को खींच लिया। समझ गए? इसका मतलब मैग्नेटिक वेव्स अगर क्रिएट करना है, एनर्जी अगर निकालनी है, लिबरेशन करना है, फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन करना है, तो अगर मैं आपसे कहूं कि अगर फ्रिक्शन होगा तो मैग्नेटिक वेव्स निकलेगा, तो कैसे निकल रहा है? ये तो आप जान रहे हैं कि नीचे से आप देख रहे हैं, नीचे की तरफ जा रहे हैं तो ये कोर सॉलिड होता जा रहा है। तो कैसे हो रहा है समझिए इस चीज को। पहला चीज, जैसे जैसे नीचे जा रहे हैं टेम्परेचर बढ़ रहा है, ये तो है पक्का है। जैसे जैसे नीचे जा रहा है प्रेशर बढ़ता जा रहा है, प्रेशर बढ़ता जा रहा है, प्रेशर बढ़ता जा रहा है। अब मुझे बताइए, जैसे जैसे नीचे जाएंगे डेंसिटी बढ़ेगा या घटेगा? डेंसिटी का क्या है, डेंसिटी बढ़ेगा या घटेगा? तो आप कहेंगे सर नीचे जाने से डेंसिटी बढ़ रहा है क्योंकि प्रेशर भी बढ़ रहा है, और सेंटर में जाएंगे तो ये क्या हो जाता है, प्रेशर घट जाता है और प्रेशर जीरो हो जाता है लगभग सेंटर में जाएंगे, ठीक है। तो अगर मैं आपसे कहूं नीचे जा रहे हैं टेम्परेचर बढ़ रहा है तो प्रेशर बढ़ रहा है तो डेंसिटी भी क्या होगी, बढ़ेगी। जैसे अगर मैं आपसे कहूं ये वाला जो पार्ट है क्रस्ट का, यहां पे डेंसिटी अगर देखेंगे तो 2.7 है एवरेज। अगर मैं आपसे कहूं कि 2.7 है, नीचे चले जाएं मेंटल तो एवरेज 4.6 है। इसको हम ग्राम पर क्यूबिक सेंटीमीटर कहते हैं और इस डेंसिटी का कॉन्सेप्ट पहले ही आपको बता चुका हूं। आउटर कोर में देखेंगे तो 11 ग्राम पर क्यूबिक सेंटीमीटर है, ये सब सविंदर सिंह में लिखा हुआ है। और इनर कोर में जाएंगे तो 13 ग्राम पर क्यूबिक सेंटीमीटर है, याद रखिएगा। तो हमने आपको एवरेज क्या बताया, डेंसिटी को अगर मैंने आपसे कहा कि एवरेज है तो ये क्या है, डेंसिटी कितना है, तो 5.5 ग्राम पर क्यूबिक सेंटीमीटर। मैंने आपको बताया ना कि 5.5 ग्राम पर क्यूबिक सेंटीमीटर ये है।
तो नीचे डेंसिटी बढ़ रहा है, प्रेशर बढ़ रहा है, इसका मतलब है नीचे डेंसिटी बढ़ रहा है तो डेंसिटी सबसे ज्यादा कहां होगा? इनर कोर में होगा। सबसे ज्यादा इतना ज्यादा डेंसिटी हो गया कि तेरह डेंसिटी हो गए और ये सॉलिड में कन्वर्ट हो गया। तो इसका मतलब है अगर आपसे पूछा जाए कि इनर कोर के सॉलिड होने का कारण क्या है, साइंटिफिक जो डेवलपमेंट्स हुआ उसमें इनर कोर को सॉलिड माना गया है, तो इनर कोर के सॉलिड होने का कारण क्या है? हाई डेंस, हाई डेंसिटी। और अगर मैं कहूं कि नीचे प्रेशर अगर कम हो रहा है तो हाई डेंसिटी कैसे रह गया? तो जरा सोचिए, जब पृथ्वी बनी होगी तो इसमें बहुत सारे मिनरल्स हैं, कुछ लोहा भी है, कुछ सिलिका भी है, कुछ एल्युमिनियम है। तो जो हल्के पदार्थ थे ऊपर रह गए, जो भारी पदार्थ थे वो नीचे बैठ गए। तो भारी पदार्थ का मतलब निकिल और लोहा जो एफई है। तो इसका मतलब दूसरा अगर क्वेश्चन ये पूछा जाए कि भाई इसमें जो इनर कोर है बहुत ज्यादा डेंस है, इसका कारण क्या है? Because of the heavy metals, high dense metal. समझ रहे हैं ना, डेंसिटी, क्योंकि यहाँ के एलिमेंट्स जो हैं ये काफी भारी हैं, काफी हाई डेंस के हैं, समझ गए, जैसे लोहा है, जैसे निकेल है, समझ गए। तो यहां तक तो आप समझ गए, यहां तक तो आप समझ गए, ठीक है। अब देखिए क्रस्ट, क्रस्ट के पार्ट्स को हमने आपको क्या कहा, क्रस्ट को हम सियाल भी कहते हैं, क्रस्ट को हम लिथोस्फेयर भी कहते हैं, याद रखिएगा। यहां पे हमने क्या बताया आपको, लिथोस्फेयर भी कहते हैं, ठीक है। दूसरा यहां पे जो मैग्मा चैम्बर है इसको एस्थेनोस्फीयर कहते हैं, लेकिन मेंटल ये जो बीच वाला लेयर है इसको इंटरमीडिएट लेयर कह सकते हैं। और दूसरा याद रखिएगा मीजोस्फीयर भी इसको कहते हैं, मीजोस्फीयर, समझ गए। और जो कोर वाला पार्ट है, यहां से यहां तक वाला पार्ट्स, इसको हम बैरीस्फीयर के नाम से भी जानते हैं, याद रखिएगा, इसको हम बैरीस्फीयर। ये सब क्वेश्चन कई बार पूछा गया है कि इनमें से पृथ्वी के किस लेयर को बैरीस्फीयर भी कहते हैं। तो बैरीस्फीयर का मतलब है जो कोर है उसके बारे में कह रहे हैं, मेंटल का मतलब है मीजोस्फीयर है उसके बारे में कह रहे हैं, समझ रहे हैं ना। हम्म, तो यहां तक आप समझ गए ना, यहां तक आप समझ गए ना। अब कुछ लोगों का कहना होगा सर इनर कोर और आउटर कोर का जो लेयर का लिमिट्स है वो कितना किलोमीटर्स का है, तो इक्यावन सौ पचास किलोमीटर का है, याद रखिएगा इक्यावन सौ पचास किलोमीटर का ये लिमिट्स है, याद रखिएगा। कितने का लिमिट्स है, तो ग्यारह सौ पचास, सॉरी इक्यावन सौ पचास, five one five zero kilometre का जो लिमिट है, याद रखिएगा।
यहां तक कॉपी हो गया है। तो नीतीश राज, मुझे लगता है तुम भी एक अच्छे स्टूडेंट हो, यानी इतने देर से बने हुए हो आप, बहुत सही। हम्म, ठीक है, अब थोड़ा आगे हम बात करते हैं। अब मुझे बताइए, क्या अभी भी कुछ ऐसे जगह पे हैं जहां पे वैज्ञानिक मौन है? मौन का मतलब होता है कि उससे पूछिए कि इतनी गहराई पे क्या है। अगर मैं उनसे कहूं कि भाई इतनी गहराई पे बता दो क्या है, ये बताओ ना कि कितनी गहराई पे क्या मिलता है, क्या पाया जाता है। तो कुछ जगह है जहां पे अभी भी साइंटिस्ट क्या है, मौन हो गए। मौन हो गए मतलब उलझे हुए हैं कि यहाँ पे क्या हो सकता है। वास्तव में मैंने आपको कहा कि इंटरनल स्ट्रक्चर्स के बारे में जो मैं अभी बता रहा हूं और जो एग्जाम में क्वेश्चंस पूछा जाएगा, ये टोटल बेस्ड है किस पे, सिस्मिक वेव्स पे। तो सिस्मिक वेव्स की गति कुछ ऐसे पृथ्वी की गहराई पे जाके एकाएक फास्ट हो जाती है, बहुत ज्यादा फास्ट। और वैज्ञानिक कहते हैं कि यहां पे सिस्मिक वेव्स की गति अगर फास्ट हो रही है, एकाएक बहुत ज्यादा हो जा रही है, इसका मतलब कोई हाई डेंस मैटर है, बहुत ज्यादा हाई डेंस मैटर। लेकिन इसकी, इसका इमेजिनेशन करना बहुत दूर की बात है। और ये हाई डेंस मैटर क्या हो सकता है, तो कुछ कुछ गहराई पे हमने ऐसे बहुत सारे लेयर को देखा है जहां पे डेंसिटी एकाएक बढ़ी हुई है और वहां पे सिस्मिक वेव्स की गति एबनॉर्मल हो जाती है, फास्ट हो जाती है। तो ऐसे जगह के बारे में लोगों ने कहा डिसकंटिन्यूटी है। तो वास्तव में आप पूछते हैं ना कि क्रस्ट, मेंटल और कोर, इसको डिफाइन कैसे करते हैं, कहां से क्रस्ट, कहां से कोर, कहां से मेंटल, कितनी गहराई के बाद हम माने कि मेंटल शुरू हो गया, तो ये डिसाइड कौन करेगा, डिसकंटिन्यूटी। तो वास्तव में ऐसे एबनॉर्मल एरिया जहां पे सिस्मिक वेव्स की गति एबनॉर्मल हो जाती है, फास्ट हो जाती है, Savindra Singh ने या फिर मैक्सिमम, अ, जो किताब है उसको वो डिसकंटिन्यूटी मांगते हैं, जिसको असांतत्य कहते हैं। जैसे अगर मैं आपसे कहूं कि क्रस्ट, मेंटल और कोर के बारे में अगर मैं आपसे कहूं तो जरा देखिए, ये जो ऊपर वाला पार्ट्स है, मैंने आपको कहा कि दिस इज द, अ, ये जो पार्ट आप देख रहे हैं, सबसे ऊपर वाला जो पार्ट है, दिस इज द क्रस्ट, ये देख रहे हैं ना, जिसको हमने लिथोस्फीयर कहा है। लेकिन उसके नीचे आपने देखा कि दिस इज एस्थेनोस्फीयर और उसके नीचे मेंटल है। याद रखिएगा 2900 किलोमीटर तक मेंटल है। आपका कहना है कि क्रस्ट कहां से, मेंटल कहां से, ये तो आप कह सकते हैं ना। तो जरा देखिए, अगर मैं आप इसको कहूं कि क्रस्ट कहां होगा, मेंटल कहां होगा, तो जरा देखिए, अगर मैं इसी पे एक मैप जारी कर दूं आपको और कहूं कि ये बताइए, अगर मैं आपसे कहूं कि ये क्रस्ट है, ये मेंटल है और ये कोर है, मैंने कहा ना। तो सबसे पहले समझिए कि क्रस्ट और मेंटल को हम अलग कर रहे हैं, इसका मतलब है कि यहां पे एक पर्टिकुलर डिसकंटिन्यूटी है और इस डिसकंटिन्यूटी को हमने क्या नाम दिया। तो सबसे पहले ये समझिए कि क्रस्ट और मेंटल के बीच में कौन सी डिसकंटिन्यूटी है। तो याद रखिएगा इसको हम कहते हैं मोहो डिसकंटिन्यूटी, मोहो, याद रखिएगा डिसकंटिन्यूटी, याद रखिएगा मोहो असांतत्य के नाम से जानते हैं इसको, मोहो असांतत्य, याद रखिएगा। उसी तरह से अगर मैं आपसे कहूं ये क्रस्ट, आप देख रहे हैं ना, दिस इज द क्रस्ट, ये वाला जो पार्ट है ये क्या है, दिस इज द क्रस्ट, इसको हम कह रहे हैं। तो और ये वाला जो पार्ट है इसको क्या कह रहे हैं, this is the mantle, mantle जिसको प्रवार हमने कहा है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि ऐसा क्या है जो क्रस्ट को मेंटल से अलग कर रहा है, this is the Moho discontinuity, याद रखिएगा। दूसरा अगर मैं कहूं कि अगर ये मेंटल है, मान लीजिए कि ये वाला जो पार्ट है ये मेंटल है, मैंने आपको कहा कि this is the mantle part, this is the crust part और this is the core part, कहा ना। तो अगर मैं आपसे कहूं कि मेंटल को कोर से अगर अलग करता है तो वो कौन सा अलग करेगा, this is called Gutenberg discontinuity, याद रखिएगा गुटेनबर्ग डिसकंटिन्यूटी, याद रखिएगा गुटेनबर्ग डिसकंटिन्यूटी। और तीसरा अगर मैं आपसे कहूं कि जो तीसरा पार्ट है, तीसरा का मतलब क्या है, अगर मैं कहूं कि तीसरा का मतलब क्या है, ये मैंने आपको कहा कि क्रस्ट और मेंटल। अब मैं अगर कहूं कि कोर के दो पार्ट हैं, कोर का पार्ट है एक अपर कोर और एक इनर कोर, मैंने आपको कहा था ना एक अपर कोर है एक इनर कोर है। तो अपर कोर को इनर कोर से अलग करता है। यहां पे अगर आपसे पूछा जाए कि यहां पे कौन सा डिसकंटिन्यूटी है, तो याद रखिएगा ये वाला जो पार्ट है this is called the Lehmann, Lehmann discontinuity.
लेहमान डिसकंटिन्यूटी याद रखिएगा, जो अपर कोर को लोअर कोर से अलग करता है। उसी तरह से अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि अपर मेंटल और लोअर मेंटल के बीच भी एक डिसकंटिन्यूटी है जिसको हम रेपटी डिसकंटिन्यूटी कहते हैं, याद रखिएगा इसको हम रेपटी डिसकंटिन्यूटी कहते हैं। और यहां पे देखिए ये जो पार्ट है क्रस्ट, अपर क्रस्ट और लोअर क्रस्ट के बीच भी एक डिसकंटिन्यूटी है जिसको हम कोनराड डिसकंटिन्यूटी कहते हैं, याद रखिएगा कोनराड डिसकंटिन्यूटी। अब ये डिसकंटिन्यूटी आपके एग्जाम में बहुत ही ज्यादा पूछ सकता है, तो याद रखिएगा ये डिसकंटिन्यूटी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये डिसकंटिन्यूटी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कौन कौन सा? तो सबसे ऊपर से अगर नीचे तरफ जाएंगे तो सबसे ऊपर कोनराड डिसकंटिन्यूटी आएगा जो अपर क्रस्ट को लोअर क्रस्ट से अलग करता है। उसके नीचे मोहो डिसकंटिन्यूटी आएगा जो क्रस्ट को मेंटल से अलग करता है या लोअर क्रस्ट को अपर मेंटल से अलग करता है। उसके बाद आप नीचे चले जाएंगे तो रैपिटी डिसकंटिन्यूटी आएगा जो मेंटल के बीच में है, यानी अपर मेंटल और लोअर मेंटल के बीच में। फिर उसके नीचे गुटेनबर्ग डिसकंटिन्यूटी आएगा जो मेंटल और कोर को अलग करता है या लोअर मेंटल या अपर कोर को अलग करता है। उसके बाद नीचे चले जाएंगे तो लेहमान डिसकंटिन्यूटी आएगा जो अपर कोर और इनर कोर को अलग करता है। तो याद रखिएगा ये जो डिसकंटिन्यूटी है मैंने आपको बता दिया कि एक ऐसे जगह है जहां पे सिस्मिक वेव्स एबनॉर्मल स्पीड हो जाता है और लोगों ने कहा कि यहां पे कोई हाई डेंस मैटर है। वास्तव में इस जगह को ही हमने लेयर के डिवीजन का आधार बना लिया, यानी लेयर को अगर डिफाइन किया गया तो इसी बेसिस पे कर दिया गया। ये डिसकंटिन्यूटी आपके लिए बहुत जरूरी है। अब सविंदर सिंह के लास्ट पेज पे ये जो पूरा डिस्क्रिप्शन है वो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इससे क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं, याद रखिएगा। तो अब अब सिर्फ एक ही चीज बचा है, क्या है बचा? तो याद रखिएगा मैंने इतने देर से आपको कहा कि seismic waves, seismic waves, seismic waves और उसके तहत ही हम internal structures of earth के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं, हमने आपको यही कहा। लेकिन आप अभी नहीं समझ पाए कि सिस्मिक वेव होता क्या है, इसका नेचर क्या होता है, P waves, S wave, L wave, P dot S dot wave, S P G S G waves, ये सब के बारे में अभी आपको जानकारी नहीं मिली है, लेकिन सविंदर सिंह ने इसका उल्लेख किया है।
लेकिन अगर मैं आपसे कहूं कि ये अभी अगर आप जानेंगे तो आपके लिए बेहतर नहीं होगा। जब ये अर्थक्वेक आप जानेंगे यानी सिस्मिक वेव्स पूरा ओपन करेंगे हम भूकंप चैप्टर में, और वहीं आपको समझाएंगे कि हम internal structure of earth को बेटर कैसे जान पाते हैं कि यहाँ पे डेंसिटी ज्यादा है, यहाँ पे लिक्विड है, यहाँ पे सॉलिड है, ये अपर क्रस्ट है, ये लोअर क्रस्ट है। तो ये क्वेश्चन मेंस का एक क्वेश्चन बनता है कि पृथ्वी के इंटरनल सोर्स के बारे में संक्षिप्त वर्णन करें, यानी किस आधार पे पृथ्वी की आंतरिक संरचनाओं के बारे में हमें सोर्स मिलता है, डिफाइन करें। तो ये मेंस का क्वेश्चन है, तो उसको हम डिफाइन करेंगे किसके साथ, तो अर्थक्वेक एक चैप्टर आएगा, भूकंप जैसे चैप्टर आएगा उसके साथ। तो आज आपका दूसरा चैप्टर लगभग कंप्लीट हो गया और जो हमने आपको बताया है उसी हिसाब से आप आगे चलने की कोशिश कीजिए तो आपका एक एक क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। याद रखिएगा, हमने जो बताया है उसको नोट्स बनाइए और आगे चलते रहिए। जब आप क्वेश्चंस देखेंगे तो आपको समझ में आएगा ये क्वेश्चंस अब मुझे समझ में आ रहा है कि क्या पूछ रहा है। तो आज की क्लास यहीं समाप्त होती है। फिर से हम हाजिर होंगे कल इसी समय दूसरे चैप्टर यानी तीसरे चैप्टर को लेके, जिसमें हम बात करेंगे कॉन्टिनेंट्स और ओशियन का निर्माण कैसे हुआ है और उससे संबंधित बहुत सारे थियरी आए हैं, हाइपोथेसिस आए हैं, उनके बारे में आपसे जिक्र किया जाएगा और आपको यह भी बताया जाएगा कि इसमें से कौन सा थियरी, कौन सा हाइपोथेसिस आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है या आपको नहीं याद करना है। तो GS of point of view से ये क्लासेस चल रही हैं। चूंकि मैं ज्योग्राफी का पूरा चीज जानता हूं खुद, हमारा सफलता तो खैर बहुत बड़ा है, लेकिन अगर मैं आपसे कहूं कि आप अगर नोट डाउन कर रहे हैं तो आप हमारी बात को समझिए और बेटर आपके लिए सबसे बेटर अगर होगा तो यही मेथड हो सकता है Savindra Singh को पढ़ने का, अगर आपकी ज्योग्राफी ऑप्शनल नहीं है। ऑप्शनल अगर है भी, बनाना भी चाहते हैं, तब भी आप 90% चीजें यहां से कलेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि हम जो बता रहे हैं सिर्फ इसके आधार पर नहीं बता रहे हैं। ऑप्शनल पढ़ने वाले लोग भी इससे जुड़ सकते हैं, नेट जेआरएफ पढ़ने वाले लोग भी इससे जुड़ सकते हैं, जो टेट का एग्जाम पीटी, पीजीटी दे रहे हैं, असिस्टेंट प्रोफेसर दे रहे हैं, वो लोग भी इससे जुड़ सकते हैं। <coughs> सॉरी। तो आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। नेहा, सिद्धार्थ, नीतीश, आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much, have a nice day.